हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। तो ये जो चैनल है ये casino से रिलेटेड है चैनल है, money is nothing, जिस पर मैं live हूँ। तो यहाँ पर आप casino के सवाल कुछ भी पूछ सकते हो, मैं सिर्फ उन्हीं सवालों के जवाब दूंगा। बाकी जगहों पर वो मैं casino के आंसर नहीं देता हूँ, जो मेरा दूसरा चैनल है मेन चैनल। तो काफ़ी दिनों बाद, मेरे ख्याल से शायद 10 से 11 दिन बाद मैं live आया हूँ। Daily training vlog sir please live हो। Normal YouTuber hello. Syed Mohammad Umar hello. बल भावदीप रॉक हेलो। उमेश बंसल, कोई हाय हेलो नहीं, सीधा सवाल पूछते, क्या ऑनलाइन gambling में चीटिंग होती है सर? हाँ होती है। तो अब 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 तो नहीं खेलोगे? ये पूछने का फ़ायदा तब होता है कि जब अगर हमें मालूम पड़ जाएगी होती है तो हम नहीं खेलेंगे। यासीन कव कावटे हेलो। बलदेव रॉक हेलो। द्रुक्लेश द्रुक द्रुसिकेश हेलो। साउंड आवाज़ नहीं आ रही क्या आप लोगों को मेरी? माइक भी क्लियर है यार, आवाज़ तो आनी चाहिए। बताओ आप लोग, आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही? मेरे ख्याल से तो आनी चाहिए। आ रही है ना? हाँ, तो उनको ही नहीं आ रही होगी, आपके वहाँ पर फ़ोन वोन में कुछ होगा प्रॉब्लम। और मैं भी थोड़ा सा धीरे बोल रहा हूँ वैसे तो। Hello sir, still you are in Dubai only? हाँ सर, हाँ मैं स्टिल दुबई में हूँ। सर आपने कभी ड्रैगन टिगर गेम खेला? नहीं, मैं सब कुछ सीखना या सब कुछ खेलने के चक्कर में नहीं रहता हूँ मैं। मतलब मेरे को एक ही गेम में मैं क्रिकेट या roulette. J K triple five hello.
चिंथा किंडी, चिंताकनी राजलिंगम, हेलो। उमेश बंसल कह रहे क्या casino हमेशा उस साइड को विन करता है जिस साइड में पैसे लगे होते हैं सर? नहीं, उनकी स्ट्रेटजी बिल्कुल डिफरेंट होती है, ऐसा नहीं है। देखो ऑनलाइन में चीटिंग होगी पर ऑफलाइन में क्या करोगे? ऑफलाइन में तो आपके सामने वो लोग मैनुअल Roulette भी घुमाते हैं, बॉल भी घूमती है, नॉर्मल बॉल भी होती है, तो ये पैटर्न होते हैं। चीटिंग नहीं भी करेंगे ना, अगर मान लेते हैं कि हम चीटिंग करते हैं, और अगर चीटिंग ना भी करें तो भी लोग हारेंगे। ये कहने की बात है, हर बार वो नंबर नहीं आती है जो आप प्रिडिक्ट करते हो। उमेश बंसल क्या casino हो गया। प्रणव, प्रणव कुड-, कुडले, हाय राकेश जी, फिर से दुबई। हाँ मेरे को हो गया एक हफ्ता हो गया मेरे को तो दुबई आए हुए। मैं सत्रह तारीख की रात की फ्लाइट थी मेरी, आज क्या है, आज चौबीस है, तो हाँ एक हफ्ता हो गया। यार मैं जब भी live आता हूँ ना दुबई आने के बाद मुझे ना नींद आने लग जाती है। मैं यहाँ कमरे से चार दिन से तो मैं अपने होटल से बाहर नहीं निकला, और मेरे को दिन इतना छोटा लग रहा है, मेरे ना कब काम खत्म हो जाता है, मुझे मतलब दिन कब खत्म हो जाता पता ही नहीं चलता। जबकि मेरे को तो बोर होना चाहिए कि भाई मैं अकेला रूम में रह रहा हूँ, पर दिन खत्म हो जाता है। अभी देखो यहाँ पर सात बजकर उन्नीस मिनट हो रहे हैं, अभी थोड़ी देर में नौ दस बज जाएंगे। तो ये बड़ा पंगा है हर बार। पिछली बार भी ऐसे ही होता था, कब दिन शुरू हो गया कब खत्म होता था पता ही नहीं चलता। सिर्फ जिम और स्विमिंग के अलावा मैं और कोई काम नहीं कर पा रहा, मतलब दिन ऐसे ही खत्म हो जाता है यहाँ। बलदेव रॉक क्या कह रहे हैं, ये अबे गेम खेलेगी या ए बी ई है, क्या है? अबे लिखा है, ए बी ई लिखा है, पता नहीं मुझे। डिपॉजिट विड्रॉल इशू हो रही है। देखो जी, जिस साइट के बारे में मैं बात करता हूँ, अगर आपने उस पर मेरा प्रोमो कोड यूज़ किया है तो अगर आपको डिपॉजिट विड्रॉल में किसी भी तरह की दिक्कत हो रही है तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर दो स्क्रीनशॉट के साथ, मैं वो प्रॉब्लम सॉल्व करवा दूंगा, उनको मेल कर दूंगा क्या दिक्कत आ रही है, मालूम पड़ जाएगा।
सर कल मैंने चौदह नंबर पाँच सौ एक्स पकड़ लिया पचहत्तर रुपये का, चलो अच्छी बात है। सर मैं बर्बाद हो गया हूँ। बहुत लोग बॉस casino में, जुए में ज़्यादातर लोग बर्बाद ही हैं, और जो अभी टिके हुए हैं थोड़े दिन बाद वो भी यही कहते हुए नजर आएंगे। मेरा इसलिए सिंपल सा एक ही कंक्लूजन है कि जुआ छोड़ दो इसको। आप क्या करते हो कि हमें कोई ट्रिक स्ट्रेटजी पता चल जाए, हम जीत जाएं, या हमारा जो गया हुआ है वो आ जाए तो हम छोड़ देंगे। अगर वो आ गया तो फिर क्यों छोड़ोगे? सोचो ठंडे दिमाग से। जुआ हमेशा लॉस में छूटेगा, जुआ हमेशा घाटे में छूटेगा, गलत आदतें नुकसान होने पर ही छूटती हैं। गेम प्ले वीडियो लाओ। देखो गेम प्ले के वीडियो जो देखने हैं ना वो मैं टेलीग्राम पर डालता हूँ, मैं यूट्यूब पर तो बहुत कम डालता हूँ, या डालने के थोड़े दिन बाद डिलीट डिलीट कर देता हूँ। और वो भी मैंने अभी ये ऑनलाइन ऑनलाइन में मैं इंटरेस्टेड नहीं रहता हूँ। पर ये क्या है कि बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आप जो बातें कर रहे हो उसको साबित भी तो करके दिखाओ, उसको खेल के भी तो दिखाओ। आप बोलते हो छोटे पैसे से बड़ा पैसा बनता है, आप बोलते हो कि भी अगर ध्यान से खेलते हो तो जीरो नहीं होता है पैसा, या तो थोड़ा बहुत घटेगा या थोड़ा बहुत बढ़ेगा पर जीरो नहीं होगा। वन इज इंटू टू का प्रॉफिट कैसे आएगा, तो या आप किस तरीके से खेलते हो। तो मैंने कहा ठीक है मैं दिखाता हूँ। मैं मेरे को मेरा मेरे ऊपर पूरा कंट्रोल रहता है, मुझे कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर खेलना है, कहाँ पर क्या करना है, सब मेरा वो रहता है। तो जब मैंने ये गेम के वीडियो डाले तो लोगों ने बोला कि हमें आपसे एक चीज़ सीखने को मिली कि रुकना कैसे है, कैसे छोटे-छोटे विड्रॉल करने हैं। क्योंकि मैं भैया अपने पैसों से खेलता हूँ तो मैं कोई बड़ी-बड़ी रकमें दाव पे नहीं लगाता हूँ। जिन्होंने डमी चिप से खेलनी होती है, जो प्लेटफॉर्म वाले मुहैया करा देते हैं, रियल मनी लगती है पर वो होती नहीं है, तो उसमें तो कोई भी आदमी दस दस हज़ार की बेट लगाएगा, एक एक लाख की बेट लगाएगा, लाखों रुपए आईडी में दिखाएगा। हीरो बनना है ना भैया, ये मेरा कमाया हुआ पैसा है, मैं तो तीन हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार इससे ऊपर तो डालता ही नहीं हूँ, क्योंकि चले जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, दोबारा डाल के देख लेंगे। एक बार मैं बड़ी रकम डालूंगा तो मैं खुद डरूंगा, जिसकी वजह से मैं प्रेशर में रहूंगा और वो नहीं सही आ पाएगा। हाँ बहुत जल्दी आ गया क्योंकि नींद आ रही थी, मैंने कहा और लेट आऊँगा ना तो और लेट हो जाऊंगा। यहाँ पर हो रहे हैं साढ़े सात, सात बजकर तेईस मिनट। क्या रिजल्ट रैंडम होता है या casino के हाथ में होता है रिजल्ट? देखो मेरा मानना यह है कि रैंडम होता है, व्हील अपोजिट डायरेक्शन में घूमता है, बॉल उसके अपोजिट डायरेक्शन में घूमती है। हमें कई बार लगता है कि बॉल झटके से उछल के इधर चली गई, उधर चली गई, है ना? तो जब व्हील अपोजिट डायरेक्शन में घूमता है, उसके बीच में कट लगे होते हैं, उससे भी टकरा के बॉल गिरते गिरते कहीं और चली जाती है। हमें लगता है देखो यार क्या सेटिंग है। चलो मैं मान लेता हूँ कि भी ऑनलाइन में होता होगा, या वो जो ऑटो Roulette होते हैं जो ऊपर से बंद होते हैं ग्लास वाले, बॉल एयर प्रेशर से घूमती है, उसमें कुछ सिस्टम होता होगा। पर आप जाओगे नेपाल में या goa के deltin royale casino में जाओगे, वहाँ पर मैनुअल Roulette है जिसके नीचे कोई तार वार कोई कुछ नहीं है। एक जो डीलर होता है वो हाथ से बॉल घुमाता है, स्पिन करता है। बॉल कई बार घुमाने के चक्कर में गिर जाती है नीचे, पब्लिक उठा करके देती है। तो वो रैंडम चीज़ें होती है, क्योंकि इंसान इसलिए नहीं हारता कि उसका मनपसंद नंबर नहीं आया, इंसान इसलिए हारता है क्योंकि उसके ऊपर लालच हावी होता है, वो लालच की वजह से हारता है। अगर मतलब ऐसा पॉसिबल थोड़ी कि हर बार आप ही के नंबर आएंगे, तो जब नहीं आते हैं तो रुकना चाहिए। आपको मालूम होना चाहिए कि कितना पैसा मैं दे सकता हूँ। सर ऑनलाइन gambling में कौन सी साइट सही है? बस मैं तो एक ही साइट का बारे में जानता हूँ, एक ही साइट के बारे में कह सकता हूँ, क्योंकि अभी तक उसकी कोई ऐसी शिकायत आई नहीं कि भी, और ढाई ढाई करोड़ रुपए भी जीतने वालों को उन्होंने दिए हैं। हार जीत अपनी जगह, हारोगे वहां पर भी, वो हार जीत तो एक अलग होगा गेम खेलने का तरीका, पर साइड का मतलब ये होता है कि हाँ कोई साइड बड़ा जीतने पर मुकर ना जाए, ब्लॉक ना कर दे, पैसे जमा किए अपडेट ही ना करे, वो सब चीज़ें ना हो। तो वो एक ही साइट के बारे में बात करता हूँ, तो वो आप कम्युनिटी पोस्ट पे भी मैंने डाला हुआ है उसका नाम और अपना प्रोमो कोड, या आप टेलीग्राम पर या इंस्टाग्राम पर मुझसे पूछ लेना, तो वहाँ पर मैं आपको लिंक विंक भेज दूंगा। यहाँ पर यूट्यूब पर नहीं भेज सकते, इसलिए मेरा प्रोमो कोड यूज़ करोगे तो आपको उनकी तरफ से कुछ नहीं मिलेगा, मेरी तरफ से सिर्फ इतना। हालत ज़्यादा ख़राब हो रही है बॉस, ऐसी नींद क्यों आने लगी एकदम अचानक ही? अभी तो मैं थोड़ा बिल्कुल फ्रेश था, अभी तो मैं एक घंटे डेढ़ घंटे पहले स्विमिंग करके आया हूँ, फिर नहाया हूँ, नहा करके मैं बैठा हूँ फ्रेश एकदम, अब एकदम अचानक नींद आने लग गई। आरिफ पाशा, आरिफ भाई कैसे हो? हेलो सर, अपना ख्याल रखना जरूर। Chandan gamer fight hello. Vicky Rajput game play के वीडियो लाओ भाई, टेलीग्राम चैनल पर पड़े हैं बहुत सारे। खर्चा पानी निकाल सकता हो डेली का, पूछ रहे हो या बता रहे हो?
चिंता किंडी कर्जे में हूँ, वो सबके पास यही कहानी है, जब जुए में अपना पैसा हार जाते थे लोग कर्जा लेकर के हारते। यार मुझे लग नहीं रहा कि आज मैं ज़्यादा लंबा लाइव कर पाऊंगा, नहीं तो तीन तीन घंटे में लाइव करता हूँ। ये ऐसा क्यों हो गया? ये मटेरियलिस्टिक चैनल है। अब देखो यहाँ क्या है ना, जुए की बात वगैरह, ये पैसों की बात ना मेरा ज़्यादा मन नहीं करता। तो देखो यहाँ पर लाइव शुरू करते ही ना मैं बोर होने लग गया। और यहीं पर जो travel and knowledge जो मेरा मेन चैनल है, वहाँ पर मैं बेकार की दुनिया भर की बातें करता हूँ, तीन तीन घंटे लाइव होता हूँ, नींद भी आ रही होती है तो नींद भी गायब हो जाती है। अब एक कॉफ़ी पीऊँगा तो कुछ आप लोगों के सवालों के जवाब दे पाऊँगा। तो अब ये मैंने जूस निकाल के रखा था कि जूस पीऊँगा, तो मुझे कॉफ़ी पीनी पड़ रही है, तो जूस बाद में पीता हूँ, कॉफ़ी पी लेता हूँ, थोड़ी ताकत आएगी। क्या कहते हैं, नहीं ताकत नहीं, <laughs> वो सुस्ती भाग जाती ना, ऐसा कुछ होता है, है ना। तो आप लोगों के कमेंट भी पढ़ता रहूँगा मैं, और मैं कॉफ़ी बनाता हूँ ज़रा, कमेंट भी आप लोगों के पढ़ता रहूँगा। इसमें पानी है, हाँ है। तो कहाँ थे हम कमेंट में? कर्जे में हूँ, क्या टिप्स एंड ट्रिक्स से casino जीत सकते हैं? नहीं, ट्रिक्स एंड टिप्स से आप casino में गेम जीत सकते हो। आप समझे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ट्रिक और टिप्स से आप गेम तो जीत लोगे, एक दिन जीतोगे, दो दिन जीतोगे। समस्या ये रहेगी, समस्या इस बात की रहेगी कि ओवरऑल आप माइनस में हो जाओगे। कैसे? मैं बताता हूँ कि कैसे, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, मुझे पता है, मुझे पता है, मुझे पता है। क्या बोलते हैं वो, मैनू पता, मैनू पता, मैनू पता। तो आप कहानी समझे? एक मिनट दे दो बस मेरे को जरा, मेरा ना ध्यान भटक रहा है। ट्रिक एंड ट्रिक से, टिप्स से, स्ट्रेटजी से आप एक दिन जीतोगे, दो दिन जीतोगे, पर जीतने के बाद आपके मन दिमाग के ऊपर लालच हावी होगा, खोपड़ी पर शैतान नाचेगा और आपका, आप एक दिन गलती करोगे और आपका सारा पैसा चले जाएगा। ये होती है मेन कहानी। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि gambling एक माइंड गेम है, इसको साइकोलॉजिकली तरीके से समझने पर ही आप इससे जीत सकते हो। तो पानी गर्म हो गया, मैं थोड़ा सा पहले कॉफ़ी फेंटनी पड़ेगी।
हाँ चलो, एसी बंद है ना? हाँ बंद है। एक्चुअली मैं ना यहाँ दुबई में, यहाँ पर यूएई में ठंड, सर्दियाँ चल रही हैं, अभी सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, हो गई है शुरू, तो ये सर्दियों का सीजन है और यहाँ का पीक सीजन है इस समय। इतनी भीड़ है, इतनी भीड़ है, लोग दीवाने हुए पड़े शॉपिंग के लिए, मतलब पूरे दुनिया से लोग यहाँ पर शॉपिंग करने आते हैं इस सीजन में। I don't know why. तो आप बात समझ रहे होगे मेरी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि ट्रिक स्ट्रेटेजी से आप एक दिन जीतोगे, दो दिन जीतोगे, पर आप ओवरऑल हारोगे। आपको करना क्या है, इसकी साइकोलॉजी को समझो। ये आपको लालच देगा कि आज आप एक लाख कमा सकते हो, दो लाख कमा सकते हो, देखो आपके नंबर आ रहे हैं, आपके नंबर आ रहे हैं। आपके भेजे में एक बात नहीं घुसती कि अगर चार बैट आ गई है तो अब इसका मतलब ये कि अब बैट जाने वाली है। चार बैट आ गई है आपकी gambling के अंदर तो इसका मतलब थोड़ी कि चालीस बैट आ जाएंगी। मैंने बोला चार से पांच, चार पांच से ज्यादा बैट कभी लगातार आएंगी नहीं, चार पांच से ज्यादा बैट लगातार जाएंगी नहीं। आने के बाद में आप अपने बैट का अमाउंट बड़ा कर देते हो, हीरो बन के खेलते हो, फिर वो बैट जब चार बैट जाती है तो आपका सारा अमाउंट चले जाता है क्योंकि आपने बैट बड़ी कर दी। आपने मेरे गेम प्ले के वीडियो देखे होंगे, मेरा जैसे जैसे फंड घटता है मेरे बैट का अमाउंट नीचे आ जाता है। जैसे जैसे मेरा फंड ज्यादा होता है मैं बैट पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ, हजार रुपए तक की भी लगा देता हूँ कई बार। हजार की तो बहुत रेयर होगी। पर स्टॉक माइंड, हाय सर, सिकबो गेम नहीं, सिकबो गेम के बारे में यार मुझे कुछ मालूम नहीं है। साठ हजार का लॉस हो गया, कंपाउंडिंग कैसे करनी है? कंपाउंडिंग के मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ। कंपाउंडिंग gambling के अंदर जो भी आदमी कंपाउंडिंग करेगा वो बर्बाद हो जाएगा, उसको बहुत बड़ा लॉस होगा। मैंने ये बात छह महीने पहले भी बोली थी, एक साल पहले भी बोली थी, तब लोगों ने नहीं मानी। वही लोग अब लौट के आते हैं, कहते हैं यार अगर हमने कंपाउंडिंग नहीं की होती ना तो आज हमारा लॉस भले ही लॉस होता पर बहुत कम होता, इतने बड़े लॉस नहीं होते हमारे। कंपाउंडिंग में क्या होता है, रोज थोड़ा थोड़ा जीतते हो, रोज थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बढ़ेगा आपका। आप कहोगे यार क्या बढ़िया कंपाउंडिंग है, देखो दुनिया का आठवां अजूबा कंपाउंडिंग, मेरा पैसा रोज बढ़ रहा है, रोज बढ़ रहा है। एक दिन आपसे पेशेंस हटेगा, जो कि पक्का है gambling के अंदर हटेगा, और आपका सारा पैसा चला जाएगा। मतलब आपने बीस दिन में जो कंपाउंडिंग में कमाया होगा वो इक्कीसवें, बाईसवें, तेईसवें किसी भी दिन आपका पैसा एक मिनट में एक झटके में सारा चले जाएगा। ये है कंपाउंडिंग का लूपहोल। क्यों? क्यों gambling में कंपाउंडिंग क्यों काम नहीं करती? क्योंकि यहाँ पर घटने का भी ये चांस है। इन्वेस्टमेंट में कंपाउंडिंग क्यों काम करती है हंड्रेड परसेंट? क्योंकि वहां पर हमेशा पैसा बढ़ता है, घटता नहीं है, ठीक है ना। तो कंपाउंडिंग जो है वो gambling में काम नहीं करती है। फिर लोग क्यों इसको प्रमोट कर रहे हैं? क्योंकि लोगों, लोग आपको एक कंपाउंडिंग करवा, आप कभी ध्यान से सोचो, जो भी आपको कंपाउंडिंग करवाने के लिए बोल रहे हैं वो आपको एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर लेकर के जाते हैं। वो बोलते हैं इस प्लेटफॉर्म पर मैं खेलता हूं, मैं खेल के दिखाऊंगा, आप लोग भी आओ मेरे साथ खेलो। तो एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं वो, वो आपको वहां लेकर के जा रहे हैं।
कोई आदमी अपनी डमी चिप से खेल रहा है, वो आप अपने असली पैसे से खेल रहे हो। मेरा असली पैसा ना, तभी तो तीन हजार, चार हजार, पांच हजार डालता हूँ, इससे ऊपर नहीं डालता हूँ। पांच हजार भी जब आप देखा कब करो करो, कभी चार हजार जब नीचे हो जाता है तो मेरी आवाज बैठी हुई होती है, क्योंकि भाई चार हजार रुपये मेहनत का कमाया हुआ है, आराम का पैसा थोड़ी है। कंपाउंडिंग टोटल लॉस है जी। कंपाउंडिंग कंपाउंडिंग, ये जुए में कंपाउंडिंग काम कर रही है क्या? बिजनेस है क्या ये? फिर तो सरकार ना स्कीमें चला दे। कॉफी फिट गई है, झाग आ गई, झाग। और बढ़िया फैट दूंगा एकदम झाग वाली एक्सप्रेसो कॉफी। बस इससे ज्यादा झाग नहीं बनेगी। कोई प्राप्ति भी नहीं, कैसे कर्जा चुकाऊं, कोई काम करने का मन भी नहीं करता। अरे जुआ आपको किसी लायक नहीं छोड़ेगा, आप किसी काम के नहीं रहोगे। जुए में सिर्फ पैसे का लॉस नहीं होता है बॉस, जुआ एक ऐसी चीज है कि जुए में आप सिर्फ पैसा नहीं हारते हो, आपका टाइम एनर्जी चले जाता है। फिर जब आप जुआ नहीं भी खेल रहे होते हो ना, आपका दिमाग जुए के बारे में सोच रहा होता है। इस चक्कर में होता क्या है कि आप दुनियादारी से कट जाते हो, आपका दिमाग कहीं काम नहीं करता। जुआ वगैरह जुआ वगैरह जो है ये अमीरों के शौक है, जिनका बहुत पैसा है, गए मनोरंजन करने, थोड़ा बहुत हार के आ गए, जीत के आ गए, वो शौक शौक थे ये। गरीब और मिडिल क्लास लोगों ने इसको बिजनेस बना लिया कि हम तो इससे पैसा कमाएंगे। बट रहा है क्या पैसा? हलवा है क्या? हलवा है क्या कि अमीरों का शौक था, गरीबों ने उसको करियर बना लिया, गरीब और और गरीब हो गए। ऐ सागर की लहरों हम भी आते हैं ठहरो। अपनी कॉफी हो गई है तैयार, अब हम पीने के बाद में एनर्जेटिक हो जाएंगे और फिर अब आ जाओ जिसने आना है। कॉफी को देख के ऐसे लग रहा है जैसे बचपन में बॉर्नवीटा पीता था, पर हम तो गरीब थे, कभी कभी पीते थे। जब पैसे आ जाते थे तो जोश जोश में डैडी ने दो पैक लगाए होते थे, तो चलो भाई आज ले लो घर का सामान, तो बॉर्नवीटा भी आ गया। फिर खत्म हो गया तो साल भर तक आ ही नहीं रहे। <laughs> वो कौन सा यूट्यूबर था, एक लड़का कहता मैं तो गरीब हूँ, मैं तो गरीब हूँ। वो गरीब गरीब करते करते अमीर बन गया आज। <laughs> चलो now ready to fight. Akashdeep, hi sir, आपसे लाइव में बात हुई है भाई, मेरी दो तीन क्वेश्चन है सर। पूछो आकाशदीप, दो तीन पूछो, खुल के पूछो। I am here only for give you answer, नहीं क्या बोलेंगे, I am here only for giving you, giving your answer, English बोलते हैं। बिल्ला गैंग कह रहे सर यूट्यूब पे बहुत वीडियोस हैं कि ऑनलाइन casino में मैग्नेट यूज होता है। मैं ये कह रहा हूं कि आप, ये आपके हाथ में ना कि अगर आपको विश्वास है कि भी मैग्नेट यूज होता है तो छोड़ दो उसको, ऑफलाइन खेल के देख लो, वहां क्या उखाड़ लोगे मैं देख लूंगा। आप, आप मेरे को एक बात बताओ, अगर हम ये मान ले कि भी ऑनलाइन के अंदर मैग्नेट यूज होता है तो इसका मतलब ये कि फिर जो लोग घोड़े की रेस पर पैसा लगाते हैं रेस कोर्स में जाकर के, वो तो फिर वहां पर तो कभी कोई बर्बाद ही नहीं होगा, क्योंकि वहां क्या हम घोड़े में मैग्नेट लगाएंगे, है? या, अ, जो लोग कैरम पे सट्टा लगाते हैं, बहुत सारे लोग और भी सट्टा लगता है इधर उधर, उनमें क्या मैग्नेट लगती है? gambling एक साइकोलॉजी है, एक माइंड गेम है। यहां पर आप इसलिए नहीं हारते हो कि किसी ने आपके साथ बेईमानी करी, यहां पर आप इसलिए हारते हो कि आपके दिमाग ने आपके साथ बेईमानी करी, आपको लालच दिया। देखो कोई, कोई आपको टारगेट करेगा तो एक दिन करेगा ना, चलो एक दिन कर लिया, दो दिन कर लिया, रोज आपको करेगा तो दूसरों को थोड़ी जितवाता रहेगा आपके चक्कर में, आप अकेले थोड़ी खेल रहे हो। अब ये इत-, इतनी बड़ी बड़ी प्लेटफॉर्म्स हैं जिसका मैं भी नाम लेता हूँ, उस पर एक वक्त पे हजार हजार डेढ़ डेढ़ हजार एक गेम पर आदमी खेल रहा होता है। चलो मैं कह रहा हूँ वो झूठ भी बता रहे हैं तो सौ तो खेल ही रहे होंगे, आप देख लो अभी लाइव में ही कितने लोग जुड़े हुए हैं। तो एक को जितवाने के लिए दूसरे को थोड़ी बर्बाद कर देंगे। मैं ये कहना चाह रहा हूं, मेरा कहने का मकसद ये है कि इसमें चीटिंग होती नहीं होती उसमें मत जाओ। आप ये देखो कि gambling एक माइंडसेट ही बड़ा अपोजिट है, ट्रैप है, किसी आदमी का बनाया हुआ ट्रैप नहीं है। कोई आदमी ईमानदारी से भी कोई भी जुआ लगा ले, कोई भी जुआ, जुए का अड्डा खोले, रेस कोर्स, घोड़े दौड़ रहे, घोड़े में कौन सी मैग्नेट लगी होती है? लोग बैडमिंटन पे सट्टा लगाते हैं, क्रिकेट पे सट्टा लगाते हैं, आपको वहां भी तो फिक्स हो रहा है। तो हजारों करोड़ की गेम है, आपके पांच सौ, हजार, पांच लाख, दो लाख के लिए थोड़ी वो चेंज करेंगे।
सर यूट्यूब पे बहुत सही हो गया। आनंद कुमार कह रहे हैं महीने में मैक्सिमम कितनी बार प्ले कर सकते हैं सर जी? देखो आप तो 24 घंटे करो वो थोड़ी मना करेंगे, पर कायदे में मेरा ये मानना है कि आपको अगर आपसे ये जुए की लत नहीं छूट रही है, आप लोग एडिक्टेड हो, तो कोशिश ये करो कि कम से कम हफ्ते में 3 बार खेलो, अल्टरनेट डे पे खेलो। और अगर लगातार खेलने का कीड़ा तो फिर 2-3 दिन खेलो, अपना कीड़ा शांत करो, फिर कम से कम 5 दिन का गैप लो। दिमाग से पुराने पैटर्न्स को निकलने दो। दुनिया में जुआ ही सब कुछ नहीं, और भी तो चीजें हैं आप लोगों के जीवन में, या खाली जुआ ही है। चिंता किंडी, चिंता किंडी राजलिंगन कह रहे हैं मैं 1 ईयर से आपका वीडियो देख रहा हूं फिर भी लॉस हुआ। तो बॉस मैं तो 1 साल से क्या, मैं तो 2 साल से ही कह रहा हूं कि जुआ छोड़ दो, जुए में लॉस ही होगा। अगर मेरे, मेरे वीडियो देख करके करोड़पति बना जाता तो आपको क्या लगता है कि मैं यहाँ पर बैठ करके ऐसे सवालों के जवाब दे रहा होता? मेरे खुद के 4 casino होते। मेरे वीडियो देख करके आप कभी भी बड़ी रकम नहीं जीत सकते हो, केवल सरवाइव कर सकते हो। छोटे छोटे मेरा क्या, मैं क्या बोलता हूँ वीडियो में, small small win small small withdrawal, छोटा छोटा अमाउंट बड़ा, छोटा छोटा विड्रॉल करते रहो। देखो मैं कैसे करता हूँ। आप लोग क्या करते हो, 4 बार करते हो, 5वीं बार आपको लगता है हमने तो, हम तो बादशाह हैं, अब तो हम सबको ठीक, हम तो सीख गए, अब आप देख लेंगे। फिर आप जैसे बड़े बड़े खेलते हो वो 1 मिनट में साफ कर देगा। आप हर बार नहीं जीत सकते हो। गैम्बलर और प्लेयर के बीच में एक डिफरेंस होता है। गैम्बलर ये मानता है कि मैं रोज जीतूंगा, प्लेयर को मालूम होता है कि मैं रोज नहीं जीत सकता। मेरे कितनी बार मेरी रकमें नहीं बढ़ती हैं, कई बार जीरो भी होती है। अभी मैंने 10,000 डाल करके प्ले करके दिखाया, 3 बार वो 10,000 रुपए 12,000 से ऊपर ही नहीं गया, और 3 बार वो 5 से नीचे चले गया, 3,500 तक गया। फाइनली मैंने क्या किया, 10,000 पे आने का गेम बंद कर दिया, उसमें से 5 निकाल लिया, मैंने कहा 5 से बाद में खेलूंगा। आप लोग करोगे ऐसा? आप लोग तब तक खेलते रहोगे जब तक आपका जीरो ना हो जाए, और अगर बढ़ भी जाए तो आपको और बड़ा होना है। मैं छोड़ रहा हूं भाई, बहुत बढ़िया फैसला है आपका और बहुत अच्छा किया आपने लिखा है ताकि और लोगों को भी ये रेफरेंस मिले। और अगर आप जुआ छोड़ रहे हो तो मैं आपसे ये कहूंगा कि आपको मेरे कोई भी casino के से जुड़े हुए वीडियो नहीं देखने चाहिए और किसी के भी नहीं देखने चाहिए। मेरे तो बिल्कुल मत देखो, किसी के भी मत देखो, क्योंकि क्या है, कब खोपड़ी पर दिमाग वापस शैतान नाच जाए, कब आपका ध्यान भटक जाए। तो जब जो जिस गली जाना नहीं उस वहां पर ताक झांक क्या करनी है ना। तो छोड़ दिया तो बहुत अच्छा। सारे ऐप वगैरह सब डिलीट करो। आपको अभी कई महीनों तक वो आएंगे, ऐड वगैरह आएंगी सोशल मीडिया पर gambling की, सबको ब्लॉक करते रहो।
Ambuj Pandey sir gambling as a career option कर सकते हैं, जैसे स्टॉक ट्रेडिंग होता है वैसे हम रोज का ये वीकली प्रॉफिट टारगेट ट्रेडिंग की तरह कर सकते हैं? नहीं कर सकते बॉस। पहली चीज तो आप एक बात समझो कि ट्रेडिंग और gambling में बहुत बड़ा फर्क है। ट्रेडिंग आप तभी करोगे जब स्टॉक मार्केट ऑन होती है। स्टॉक मार्केट जो होती है सुबह सवा नौ बजे खुलती है, साढ़े तीन बजे बंद हो जाती है। आपके पास एक लंबा गैप होता है, सोचने समझने का होता है। गवर्नमेंट से मतलब टोटल आप ये समझ लो कि उसमें कम से कम थोड़ी बहुत इज्जत बची रहती है कि हाँ भी आप बोल सकते हो मैं स्टॉक ट्रेडिंग करता हूँ, तो समाज में आपको मुंह नहीं छुपाना पड़ता। आप किसी को ये नहीं बोल सकते मैं जुआ खेलता हूँ, तो एक तो ये भी हीन भावना रहती है अपने अंदर gambling के दौरान। दूसरा क्या होता है कि ये चौबीस घंटे चलता है, वो कम से कम दिन त्योहार वाले दिन तो बंद रहती है। दूसरी चीज क्या है कि इसको आप करियर बिल्कुल नहीं बना सकते, क्योंकि इससे अगर आपने हफ्ते हफ्ते में जीता, मान लो आपने हर हफ्ते कुछ ना कुछ पैसा कमाया, एक महीने बाद, दो महीने बाद, छह महीने बाद आपका दिमाग ही आपको ये बोलेगा कि यार केवल चिप ही तो बढ़ानी है, जब तुझे खेलना आता है तो अमाउंट ही तो बढ़ाना है, तो बढ़ा दे अमाउंट। इस चीज को कैसे रोकोगे? क्योंकि मैं मान लेता हूं कि एक महीना, दो महीना, छह महीने तक आप लोग अपने दिमाग पर नियंत्रण रखोगे, पर आपका दिमाग आपको बोलेगा कि भाई जब तुझे खेलना आता है तो फिर क्यों रुक रहा है? जब बैटिंग आती है तो फिर बीस रन क्यों बना रहे हो, फिर तो सेंचुरी बनाओ। दिमाग ये बात बोलेगा। जब बैटिंग करनी आती है, मालूम है बॉलर की बॉल उड़ा सकता हूं मैं, तो फिर क्यों बीस पच्चीस रन बना के बैठे हुए? दिमाग ऐसे आपको मिसगाइड करेगा, ठीक है। और ट्रेडिंग में भी और gambling में भी मैक्सिमम लोग बर्बाद होते हैं, हारते हैं, अपना पैसा लॉस करते हैं, तो मुट्ठी भर लोग पैसा कमाते हैं। स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा कहीं से नहीं आता है। जब आप किसी स्टॉक में प्रॉफिट उठाते हो तो कोई ना कोई वहां पर उसको बेचा होता है ना लॉस में, आप तभी तो उसको सस्ते में खरीदते हो, फिर वो महंगा होता है, फिर आप प्रॉफिट कमाते हो। तो स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग अपना पैसा गंवाते हैं, तब कुछ परसेंट लोग पैसा कमाते हैं। स्टॉक मार्केट में कहीं और से पैसा नहीं आता बाहर से। सर Roulette पैटर्न्स की प्लेलिस्ट बनाइए। बनाऊंगा मैं, थोड़ा आलसी हो गया हूं, पर जल्दी मैं अब अब मैं हूं यहाँ पर कुछ दिन अकेला ही हूं, तो अब यही सब वीडियो वगैरह बनाऊंगा। हेलो जी के अड्डा, काफी दिनों बाद शायद मेरे को लग रहा है कि आप पहले भी मेरे को कमेंट करते थे, आपका नाम, आईडी का नाम जाना पहचाना लग रहा है। और Roulette पैटर्न्स बताइए कुछ, सोलह पैटर्न्स आपने कहा था। सोलह नहीं, मैंने ये बोला था कि हमारा दिमाग जो है, नॉर्मल एक आदमी का दिमाग Roulette में चार पांच पैटर्न से ज्यादा नहीं याद रख पाता या उसको समझ में आता। जो थोड़े बहुत ज्यादा होशियार होते हैं उनको पांच छह या सात ज्यादा से ज्यादा, जैसे मुझे छह सात आठ पैटर्न तक मुझे पता है, पर मेरा ये मानना है कि Roulette इससे बहुत ज्यादा पैटर्न बनाता है, बारह पंद्रह पैटर्न बनाता होगा, क्योंकि तभी तो अगर मुझे सारे पैटर्न पता है तो मुझे पता है कि कौन सा पैटर्न चल रहा है, तो फिर तो मैं कभी हारूंगा ही नहीं। दूसरा ये कि एक वक्त पर कई पैटर्न भी चल रहे होते हैं, तभी बेट बड़ी भी हो जाती है, क्योंकि आपको मालूम है कि अरे यार ये तो दो पैटर्न एक साथ चल रहा है, ये भी आ सकता है और वो भी आ सकता है, तो आपको क्या करना पड़ता है, फिर दोनों नंबरों को, दोनों पैटर्न के नंबरों को कवर करना पड़ता है। उस चक्कर में आपकी बेट बड़ी हो जाती है, फिर वो एक आउट मारता है, आपका ज्यादा पैसा चले जाता है। तो बहुत सेंसिटिव गेम है Roulette. नवीन सर ढाई लाख का नुकसान कर दिया एविएटर के पीछे, सारा पैसा पापा का था। देखो मैं तो Roulette के अलावा और बाकी किसी गेम की बात नहीं करता, और उसमें भी Roulette जो है बड़ा सिंपल वाला यूरोपियन Roulette, क्लासिक Roulette, और उसमें ये जो लाइटिंग वाला मैं इसलिए प्ले करता हूँ ऑनलाइन में क्योंकि इसमें क्या है कि आपने स्प्लिट भी लगाया है, कॉर्नर भी लगाया, तो भी लाइटिंग आने पर आपको पैसा मिल जाएगा। पुणे बॉय नील्स आपका दोस्त, और भी दो चार लाइनें ऐड कर देते आईडी में। सर मुझे एक सवाल पूछना है, मैं पाँच हजार रुपये के तीन सौ रुपये निकाल सकता हूँ सर एक घंटा खेल के? या पूछ रहे हो ना तो बॉस निकाल लोगे, दस में से नौ बार निकालोगे, और दसवीं बार क्या होगा, दसवीं बार आप तीन चार हजार रुपये माइनस हो जाओगे। फिर आपको गुस्सा आएगा अपने ऊपर कि यार तीन सौ तीन सौ करके मैंने नौ बार में तो पैसा निकाला, नौ बार में तीन सौ तीन सौ करके सत्ताईस सौ रुपये मैंने कमाए, और एक बार में मैंने गलती कर दी और ढाई तीन हजार रुपये चले गए मेरे, या हो सकता पूरे जीरो कर दो। और ये होके ही रहेगा, अगर दस में से दसवीं बार नहीं हुआ तो बीस में से हो सकता है उन्नीस बार आप तीन सौ रुपये कमाओ पर डे, हर बार, हर घंटे, या जो भी आपको खेलने का तरीका। पर बीसवीं बार पांच हजार गवा दोगे तो आप क्या करो, उन्नीस बार के तीन सौ रुपये को काउंट कर लो, कितना हुआ, छह हजार में से सत्तावन सौ रुपये, सत्तावन सौ रुपये। और बीसवीं बार आपकी खोपड़ी ने गलती करी और आपने पांच हजार गवा दिया, सत्तावन सौ में से पांच हजार सात सौ रुपये लेकर के खुश होते रहना। निरंबंस आपका कमेंट जो है ना यूट्यूब ने हाइड पे किया हुआ है, मगर मुझे, मैं देख सकता हूँ क्योंकि आपने उसमें एक वो गाली लिखी है, तो वो यूट्यूब की गाइडलाइंस के खिलाफ है। तो वो क्या करता है, जैसे ही आपने ये बात लिखी ना, अभी कोई आप कमेंट पढ़ नहीं पाएगा। मुझे दिख रहा है, वो मुझसे पूछ रहा है कि इसको हाइड करना है या शो करना है। तो आप अगर इस तरह के शब्द यूज करोगे ना तो ये यूट्यूब आपके कमेंट को विजिबल नहीं करेगा। देखो ये रहा, ये हल्का सा दिख रहा है धुंधला वाला, ये उसने ब्लर किया हुआ है, मतलब मैं पढ़ पा रहा हूँ, आप लोगों को नहीं दिखेगा जब तक मैं शो ना करूं। तो मैंने हाइड किया है पर मैंने आपका कमेंट पढ़ लिया है। डेली ट्रेनिंग ब्लॉग करें सर, लोगों को जुआ हलवा लगता है। हाँ, इनको वाकई में जुआ हलवा लगता है कि जैसे गुरुद्वारे में जाओ ना तो हर समय हलवे का प्रसाद मिल रहा होता है, हलवा का प्रसाद मिल रहा होता है। इनको लगता है कि बस वैसे ही है जी, जुआ जाएंगे पांच हजार से तीन सौ कमा लेंगे, एक लाख से पांच हजार कमा लेंगे, बाकी तो बैठे ही हैं बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग जो आपको ये बताते हैं कंपाउंडिंग में आओ, बड़ी रकम लेकर के आओ, हम आपको छोटा छोटा रोज कमा के देते हैं।
ऋषभ पांडे कह रहे तू कॉफी बनला, तू कॉफी बनला या तू कॉफी बना ले। मैंने बना ली कॉफी और पी रहा हूं मैं अभी। सर मुझे एक पूछना है आपको, मुझे मंथ तीन सौ रुपये से दिन के कमाने हैं, मंथली नौ हजार कमा सकता हूँ? नौ हजार रुपये आप जुए से कमाना चाहते हो तो आपको क्या लग रहा है कि आपको ये नौ हजार रुपये क्यों देगा जुआ? मतलब कहाँ से आएगा आपके पास पैसा? आप नौ हजार रुपये जीतोगे तो कोई तो हार रहा होगा ना। casino वाला अपनी जेब से आपकी पेंशन तो नहीं बांध देगा नौ हजार रुपये महीने की। तो जब जो दूसरा हार रहा है तो आप क्यों नहीं हार सकते? आप नौ हजार रुपये महीना कमाओगे, एक महीने में नब्बे हजार रुपये हार जाओगे। आपको मालूम नहीं है, ये दिमाग की कंडीशनिंग कर देता है। ये दिखता है हमें ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, मुझे मालूम है मुझे कितना बचा करके रखना पड़ता है अपने आप को। goa जैसी जगह में रहता हूँ जहाँ पे बीस पच्चीस casino है, आधे से ज्यादा casino में मेरी एंट्री फ्री है, खाना पीना बढ़िया लेविश लाइफस्टाइल। कैसे मैं अपने आप को प्रोटेक्ट रखता हूँ ना मैं जानता हूँ। मैं तो रोज जा सकता हूँ जुआ खेलने, और जुआ ना भी खेलूं तो बढ़िया लोगों से मिलूंगा, लोग सेल्फी लेते हैं मेरे साथ, वाहवाही होती है, खाना पीना भी फ्री का मिलता है, लग्जरी लाइफस्टाइल, live music, है ना। क्यों नहीं जाता मैं? तो मुझे मालूम है कि ये मेरे, मेरे ससु-, मेरी ससुराल नहीं है, मैं उनका दामाद नहीं हूँ कि मुझे खुश करने के लिए वो वहाँ पे लड़कियां नचवा रहे हैं या दारू पिलवा रहे हैं, ये सब कर रहे हैं। यही तो वो वजह है जिसकी वजह से वो आप लोगों को बुलाते हैं। कोई सॉल्यूशन बताना भाई। अ, राजालिंगम जी, सॉल्यूशन यही है, देखो जो चले गया उसके ऊपर पछताने का कोई बनता नहीं है मतलब, क्योंकि अगर आप उस पर पछताओगे तो आपको और मन करेगा खेलने का कि यार मेरा लॉस हो गया, एक बार इतना पैसा आ जाए फिर मैं बंद कर दूंगा। ऐसा नहीं होने वाला, मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं होने वाला। रिकवरी जैसी कोई चीज नहीं होती है जुए में, सब बेवकूफ बनाने का धंधा है। मैं भी आप, मैं भी खेल करके आपका पैसा नहीं ला सकता, क्योंकि मेरे, मैं, मैं अपना पैसा ही बड़ी मुश्किल से लेके आया। शुरू के एक डेढ़ साल में तो मैं भी माइनस हुआ। बड़ी सेंसिटिव जगह है, लोग आपको बरगलाएंगे, अरे ऐसे करो ऐसे करो, ये करो वो करो, फलाना करो ढिमकाना करो। मैंने अपने गेम प्ले के वीडियो क्यों डाले मालूम है? लोगों को दिख जाएगी आदमी इतनी बड़ी बड़ी बात करता है, तो लोगों को गलतफहमी हो गई थी कि पता नहीं मैं कैसे खेलता हूँ। मैं छोटी छोटी रकमें कम डाल करके छोटी छोटी रकमें कमाता हूँ, हिट एंड रन। इतना पेशेंस भी तो चाहिए ना। आनंद कुमार, अगर हम रोज गेम प्ले करते हैं तो कंपनी हम पर नजर रखती है क्या सर? नहीं, उन्हें फर्क नहीं पड़ता। देखो डाटा उनके पास है, आजकल तो एआई आ गया, उनके पास पूरी टीम होती है कि इस आदमी ने कब कितना जमा किया, कौन सा आदमी कितने टाइम बाद आया खेलने, किस मोमेंट पर विड्रॉल करता है, ये सब तो उनके पास रहता है, इन्फॉर्म रहता है। वो तो ऑफलाइन casino में भी आप अगर दो साल बाद भी जाओगे ना, एक बार जाने के बाद, तो उनको ये पता रहता है कि दो साल पहले आप आए थे, आपने शराब पी थी या बियर पी थी, खाना को वेज खाया था कि नॉन वेज खाया था, सिगरेट कितनी पी थी, कितना पैसा जमा किया था, कितना हारे थे, कितना लेके गए थे, सब पता रहता है। आप दो साल पांच साल बाद भी जाओगे तो उनको मालूम रहता है।
क्या एक ही टेबल पर लगातार खेलने से हमारी एक या दो बैट के विनिंग होने के बाद लूजिंग होने लगता है? हाँ बिल्कुल सही। मैं हमेशा बोलता हूँ कि पहली बात तो ऑफलाइन casino में भी तो आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आपके पास चार पांच टेबल मिल जाती हैं आपको। तो कभी भी एक जगह पर लगातार नहीं खेलना चाहिए। आपको क्या करना है, आप एक जगह पर थोड़ा सा बड़ा अमाउंट निकले, ब्रेक लिया, थोड़ी जगह गए, अपना टारगेट अचीव किया और निकल गए, भाग गए। फिर अगर टारगेट अचीव हो गया, खाना भी नहीं पीना है, खाना है, चाय भी नहीं पीनी है, निकल जाओ बाहर, पैसे देके खा लेना ना। वो खाना पीना क्यों खिलाते हैं? क्योंकि हिंदुस्तान के लोग ना खाने पीने के लालची हैं। मैंने सिंगापुर के casino में प्ले किया, वहां पर आपको कोई खाना पीना नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको जूस मिलेगा, हॉट चॉकलेट मिलेगी और कॉफी मिलेगी, सिर्फ ये तीन चीज फ्री में मिलेगी आपको वहां पर। यहाँ तो ऐसे जैसे दामाद जी आ गए हैं, ये भी खा लो सर, ये तंदूरी चिकन भी खा लो, चिकन लॉलीपॉप भी खा लो, ये सैलेड खा लो, फ्रूट जूस ले लो, दारू पी लो, बियर पी लो। क्यों? उनको मालूम है हिंदुस्तान का आदमी अगर एक लाख रुपए जीत भी जाएगा ना तो भी पांच सौ रुपए के खाने के पीछे यहाँ पर लालच में बैठा रहेगा और सब हार देगा। पर सिंगापुर में कोई खाना पीना फ्री नहीं मिलता आपको, सिर्फ यही तीन चीज मिलती है। इवन मलेशिया में भी मैंने प्ले किया, फिलीपींस में भी मैंने प्ले किया, ओकाडा casino में, सब जगह पर यही हाल है। मैंने कहा यार ये तो शराब भी नहीं दे रहे, बियर भी नहीं दे रहे, खाना भी नहीं दे रहे। आप रेस्टोरेंट है, आपको पैसे देके खाना पड़ेगा, या जो बड़े वीआईपी प्लेयर हैं उनके जो पॉइंट्स इकट्ठे होते हैं उस पॉइंट से आप जाकर के बार के अंदर पी, दारू बियर पी सकते हो, पर टेबल पर सर्व नहीं होगा। पर India में ऐसा क्यों है? क्योंकि इंडियंस लालची है। पांच लाख रुपया जीत जाएगा, पांच सौ रुपए के खाने के पीछे अपना पांच लाख रुपया गंवा देगा। मैंने कसिनोज के अंदर ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, लाखों रुपए के लेकर के बैठे, लाखों रुपए खेल रहे हैं, हजारों की बेट है, लाखों की बेट है, और जैसे ही कहीं जाना होगा ना, फैमिली वो, वो पैकेज ले लेते हैं, फैमिली ऊपर रूम में रह रही तो जाना होगा तो casino को बोलेंगे खाना पैक कर दो, ये दारू पैक कर दो, एक बोतल दारू दे दो, ये दे दो। अरे यार लाखों रुपए का जुआ खेल रहे हो, दस हजार रुपए के सामान के पीछे यहाँ पर अपनी औकात दिखा रहे हो। इसीलिए तो उन्होंने आपको ये फैसिलिटी दी। मुझे एक, एक आदमी मिला, वो कह रहा देखो मेरे पास कितनी महंगी दारू की बोतल है, casino मुझे देता है, मेरे को रूम देता है, वो देता है। अरे क्यों दे रहा है वो? क्योंकि आपने पैकेज बाइंग किया है, आप बड़ा बड़ा हार रहे हो वहां पर, इसलिए दे रहा है। खाली जब जाके दिखाओ फिर देखो क्या देता है वो। कृष्णा चंद्रा पॉल ब्रदर, मैंने रेड पे लगा लगाता हूँ ब्लैक आता है, और फिर ब्लैक पर लगाता हूँ तो रेड आता है। फिर मैंने रेड पर रेड पंद्रह बार लगाया, बेट डबल करके पंद्रह बार ब्लैक आया। ऑनलाइन casino फ्रॉड करते हैं क्या? बॉस आपको एक बात समझ में नहीं आ रही, रेड और ब्लैक आउटर बेट होती है, इसको खेलने का तरीका अलग होता है। आप क्या कर रहे हो, आप मार्टिंगले स्ट्रेटजी अपना रहे हो। मार्टिंगले क्या कहता है, मार्टिंगले ने यह बोला कि जो भी रिजल्ट आ रहा है अगर पाँच बार वो रिजल्ट आया मतलब अब नहीं आने वाला है, उसका अपोजिट वाला आने वाला है। अगर रेड, आप रेड लगा रहे हो ब्लैक आ रहा है, और ब्लैक लगा रहे हो तो रेड आ रहा है, तो इसका मतलब ये कि उस समय जिगजैग चल रहा है। जिगजैग बोलते हैं रेड ब्लैक रेड ब्लैक, एक रेड एक ब्लैक, दो ब्लैक एक रेड, ऐसे चल रहा है। जब जिगजैग चल रहा है तो आपको भी जिगजैग चलना है, गो विद द फ्लो। अगर कलर चल रहा है तो आपको कलर के साथ चलना है। जब आपको दिख रहा है कि वो पंद्रह बार रेड मार रहा है, ये दो बार रेड मारा, तीन बार रेड मारा, चार बार, आप रेड के साथ चलो ना। आपने मार्टिंगले स्ट्रेटेजी अपनाई कि अच्छा पाँच बार रेड आया ना, अब तो ब्लैक आएगा, अब तो ये स्ट्रेटेजी आपको दस में से नौ बार जितवाएगी। इस स्ट्रेटेजी के ऊपर मैंने एक वीडियो बना के डाला था, अपना रियल एक्सपीरियंस शेयर किया था कि छह हजार रुपए प्रॉफिट में था काठमांडू के बेले casino में, छह हजार रुपए प्रॉफिट में था, ठीक है, इंडियन, वहां पे नेपाली नहीं, इंडियन। और एक कप चाय पीने के लिए बैठ गया सामने, और मैं यही खेलता था जो आप खेल रहे हो, और ये बात है दो हज़ार अट्ठारह की। सामने देखा पांच बार रेड आया हुआ था, रेड ब्लैक ब्लैक था, पांच बार ब्लैक था। मैंने कहा अब रेड आएगा, प्रॉफिट में था ही, कैश करवाया नहीं था, चिप पड़ी थी, जा करके आउट, आउटर, आउटर बैट ही खेलता हूँ, नया अनाड़ी आदमी आउटर बैट खेलता है। मैंने जा करके आउटर बैट पे रख दिया अपोजिट की, अब तो आएगा। वो आया नहीं, गुस्सा आया कि यार अच्छा वाला छह हजार पे जा रहा था, एक हजार प्रॉफिट कम कर दिया। क्या किया, इमीडिएटली जा करके डबल रख दिया कि पिछला भी आ जाएगा और प्रॉफिट भी हो जाएगा। वो फिर उसने रेड मार दिया। ऐसे करते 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 मैंने अपना छह हजार का प्रॉफिट प्लस मेरे पास अपने जो तेरह चौदह हजार रुपए पड़े थे जो, जो मैं लेकर के गया था, वो सब मैंने गवा दिया। मुझे वो एक कप चाय उन्नीस हजार रुपए की पड़ी, उन्नीस या बीस हजार एग्जैक्ट मुझे याद नहीं, मैंने कई महीनों पहले ये वीडियो बना के डाला था। ये होती है मार्टिंगले स्ट्रेटजी कि जो भी रिजल्ट आ रहा है, मतलब पांच बार कलर आया तो अब तो, अब तो ब्लैक आएगा, अगर पांच बार ब्लैक आया तो अब तो आएगा। बहुत लोगों को मैंने इसमें बर्बाद होते हुए देखा है। दूसरा, आपने तो और कोड में खुजली वाला काम कर दिया कि डबल भी करते रहे। मार्टिंगले बोलता डबल करो ताकि सारा प्रॉफिट आ जाएगा। मेरे डबल के चक्कर में चार पांच बैट के अंदर मेरा पूरा का पूरा छह हजार प्रॉफिट और उन्नीस बीस हजार रुपए जो अपने थे वो चले गए। मन कर रहा था खींच के रैपट मारू अपने मुंह पे। उस समय ऐसी खुंदक आ रही थी ना मुझे, आप तो हार गए, मैं तो जीता हुआ देके आया था। वो, वो मोमेंट मैं याद करता हूं ना, <laughs> मैं क्यों ये किस्से आप लोगों को बताता हूँ कि बचो इनसे। मार्टिंगले स्ट्रेटजी, डबलिंग नहीं करनी है, डबल दो बार से ज्यादा कभी रकम डबल नहीं करनी चाहिए। डबलिंग कब करनी चाहिए? जब आप मुनाफे में हो। अरे प्रॉफिट के पैसे को दाव पे लगाओ ना, प्रिंसिपल की रक्षा करो, जो लेकर के बैठे हो उसको, उसको प्रोटेक्ट करो, उसको, उसकी रक्षा करो, उस पर रिस्क मत लो, उस पर पंगे मत लो, उससे छोटा छोटा प्रॉफिट बनाओ। जैसे प्रॉफिट आ जाए फिर उस पर आप अपना दिखाओ जो हरकतें दिखानी है।
भाई लालच किया तभी तो तिरपन लाख चला गया भैया, सही बोल रहे हैं। मैं देखो क्या होता है ना, आपको जुआ जितवाता है, आप निकलते नहीं हो। आपका लालच कहता है आज तो और जीतूंगा, आज तो और जीतूंगा, आज तो और जीतूंगा। तो मैंने इसका तोड़ निकाला, इसका तोड़ ये है, छोटी रकम डालो, बढ़ जाए भाग जाओ, छोटी रकम डालो, नहीं बढ़ी जीरो हो गई कोई बात नहीं, फिर अगले दिन देख लेंगे, छोटी रकम डालेंगे। आप लोग बड़ी रकम लेके आते हो, छोटा जीतने जाते हो, दस में से नौ बार जीतते हो, एक बार में बड़ी रकम दे देते हो, फिर आपके अंदर रिवेंज लेने की खुंदक, फ्रस्ट्रेशन पैदा होती है, और फिर आप लोग और अपना जहां नाश होना था वहां सवा सत्यानाश कर देते हो। पुणे बॉयज आपका दोस्त, मैंने मेरे दस दिन का टारगेट एक दिन कंप्लीट हो गया तो मैंने नौ दिन नहीं खेलूंगा, तो मैं सर प्रॉफिट में रहूंगा ना, अगले दिन खेलने की जरूरत नहीं है ना सर? बॉस पुणे बॉय नील्स आपका दोस्त, ये ना इतना आसान नहीं है जैसे आपने बड़े सरल भाषा में लिख दिया, ऐसा होगा तो मैं ऐसा कर लूंगा, वैसा होगा तो। यहाँ कोई हम कोई शेरो शायरी नहीं कर रहे हैं, डूबते हुए सूरज को देख करके कहीं दूर दिन ढल जाए, क्या कहना है, कहीं दूर जब दिन ढल जाए। ये कोई ऐसे हलवा नहीं है कि ऐसे ऐसे आप गीत नहीं लिख रहे हो कि मैं ऐसे करूंगा फिर मैं एक दिन में कमा लूंगा, फिर मैं नौ दिन नहीं खेलूंगा, फिर मैं दसवें दिन खेलूंगा, फिर मैं ऐसे करूंगा। वो तो पागल बैठे हैं। ऐसा होता तो फिर तो फिर गवर्नमेंट को नीति आयोग बंद करके casino को प्रमोट करना चाहिए। ठंडे दिमाग से, ये बहुत सेंसिटिव जोन है, इसीलिए मैं बोलता हूं कि छोटा दाव पे लगाओ। आपको तीन सौ लगा करके तीन सौ का छह सौ करने की कोशिश करो ना, जो होता है। आप पांच हजार डाल करके तीन सौ कमाने की कोशिश करो, इससे बड़ी बेवकूफी कुछ नहीं है। कॉफी पीते ही एनर्जी आ गई मुझ में, अभी तक तो मैं उबासियां ले रहा था। वाकई इसमें कैफीन होता है ना, कैफीन कॉफी में, वो काम करता है। हालांकि मैं कॉफी अवॉइड करता हूँ, ज़्यादा कोशिश नहीं रहती मेरी कॉफी पीने की। फिर मैं खेलने छोड़ दिया, ओवरऑल जीरो रिजल्ट होगा। हारने के बाद माइंड इतना गुस्सा होता है और लगा लगा देता हूँ फिर से बैलेंस जीरो। बात बिल्कुल सही, मैंने बोला ना, मेरे को उस समय ना सोचो, मैं बड़े मजे से ऐसे ना बैठ करके डैन बिल्जेरियन की तरह चाय पी रहा हूँ जी, शाम को ना वहाँ चार बजे चाय सर्व होती है, ऐसे बैठा हूँ मजे से चाय पी रहा हूँ कि अरे छह हजार रुपये आया, एक डेढ़ घंटे में लंच किया, प्रॉफिट कमाया छह हजार, अब तो मैं जा रहा हूँ अपने होटल, चाय पी रहा हूँ मजे से, सामने डिस्प्ले बोर्ड लगा हुआ है। तब मेरे को समझ में आया कि ये बोर्ड ऐसा क्यों लगाते कि आपको दूर से दिखे, ताकि कहीं किसी को अरे ये तो मेरा नंबर मार रहा है, और भाग करके आकर के अपनी ऐसी तैसी करवा ले। वही मेरे साथ हुआ, Roulette टेबल आखिरी कोने में थी, मैंने यहां से देखा, मैंने कहा अरे लाल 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 दिख रहा है, अब तो काला आएगा, मैं ही काला हो गया।
रेड ब्लैक बताओ। रेड ब्लैक देखो, रेड अगर आपको आउटर बेट खेलना है ना, आउटर बेट होता है छोटे से प्रॉफिट के लिए। आपका छोटा प्रॉफिट हर आदमी का अपनी औकात के हिसाब से होगा, पर दो तीन बेट से ज्यादा नहीं खेलनी चाहिए आउटर बेट, ज्यादा से ज्यादा पांच बेट आ जाए ठीक, नहीं आ जाए, क्योंकि आउटर बेट बड़ी और बड़े अमाउंट से खेलनी चाहिए ताकि टारगेट आपका पूरा हो जाए। तीन चार पांच से ज्यादा बेट नहीं आपको आउटर बेट खेलनी चाहिए। भाई बैक रेट बताइए, बैक रेट के बारे में मुझे ज्यादा नॉलेज नहीं है बॉस, इसलिए मैं उसमें क्या बताऊं। Roulette में मुझे सब ट्रिक मालूम है, इनर बेट के मैं sir A one into three profit भरोसा रखता हूँ। अच्छा जी, चालीस हजार डिपॉजिट किया हूँ, सब दस बजे वन लाख बन, दस बजे एक लाख बनते सुबह होगी। एंड रिजल्ट जीरो ही होगा। उमेश बंसल करे सर मैंने मैंने gambling छोड़ने की बहुत कोशिश की, छोड़ नहीं पा रहा हूँ। ये माइंड गेम है, ये दिमाग के अंदर हमें लत लत जो होता है ना, एडिक्शन, वो क्या होता है, हमारे न्यूरॉन्स में चेंजेस हो जाते हैं। आप सिगरेट पीने के बाद कोई पीने के बाद कोई बॉडी में कोई फिजिकली थोड़ी कोई बेनिफिट मिलता है या नुकसान होता है। मतलब नुकसान वो वाला होता है, मतलब ऐसा नहीं कि सिगरेट पीने के बाद आदमी को शराब की तरह झूमने लग जाता है। साइकोलॉजिकल सिगरेट बड़ा कॉन्फिडेंस देती है, बड़ा एटीट्यूड दिखाती है, तो सेम वैसी gambling है, दिमाग के न्यूरॉन्स ने पैटर्न बना लिया है। बॉस यूट्यूब पर तो देखो करोड़ों लोग लगे पड़े करियर बनाने के लिए, यूट्यूब पर कोई करियर एक दिन में थोड़ी बनता है। पांच साल तो मुझे हो गए चैनल बनाए हुए अपना travel and knowledge, मैंने 2018 में जनवरी में पहला वीडियो डाला था, उसके बाद से लेकर के अभी देखो पांच साल कंप्लीट हो गए हैं। क्या है, 200 400 500 व्यूज आते होंगे वहां पे, बहुत लंबा वक्त लगता है। क्या चलो मैं तो खैर बदतमीज आदमी हूँ, मेरे तो खैर व्यूज ज्यादा क्या आएंगे, पर अगर आप करोगे दो तीन साल तो लगते हैं। वहां पर भी अगर आप जुए वाला सिस्टम सोचोगे आज चैनल बनाऊं और कल मैं स्टार बन जाऊं, तो वो पॉसिबल नहीं है। एक्सेप्शन केस हो सकते हैं। अमीर बनना है, अमीर बनने का मेरे पास कोई आइडिया नहीं है बॉस। अमीर बनना है, अमीर बनना है, अमीर बनने के चक्कर में बाकी चीजें छोड़ दोगे सब।
हलवा है अमीर बनना। अमीर क्या होता है? समृद्ध बनो ना, समझदार बनो, पैसा झग मार के धक्के खाएगा। पैसा चाहिए, पैसा, बस मुझे पैसे ये बता दो, ड्रग्स ड्रग्स बेचने लग जाओ। और ऐसे पचासों धंधे हैं। जुआ खेल करके अमीर नहीं बने, खून वो क्या सुपारी किलर बन जाओ, ऐसे थोड़ी अमीर बनना बनना है, अमीर बनना अमीर बनना। समझदार बनो, अपने अपने अकल को बढ़ाओ। पैसा तो जग मार के आएगा। कि आपके पास समझ होती तो मुझसे आइडिया पूछ रहे होते, मुझसे आइडिया पूछ रहे होते तो इसका मतलब कि आपके पास आइडिया नहीं है। तो पहले आइडिया जानने की समझ लेके आओ ना, पैसा तो जग मार के आएगा। टेक्नो व्लॉग सर क्या वेबसाइट पे ट्रैकिंग होता है? ट्रैकिंग नहीं होता, डाटा उनके पास होता है। मरने का मन करता है, अब क्या मरोगे जब इतना पैसा चले गया तब नहीं मरे तो अब थोड़ी जुआरी मरते थोड़ी है, जुआरी रोज मरते हैं। सर्वेश कुमार बहुत सही बोल बोला भाई ने। सर मैं बहुत लॉस में हूँ, छोड़ के यूट्यूब पे पैसा कमा सकता हूँ क्या? बस पैसा चाहिए, पैसा चाहिए, किसी भी शर्त पर पैसा चाहिए। तो समझदार बनो ना। समझदार होते तो मुझसे पूछना ही नहीं पड़ता, सब कुछ आपको पहले ही पता था कि यूट्यूब पे कितना टाइम लगता है। किसी भी चीज में कंसिस्टेंसी चाहिए, एक वक्त चाहिए। जाने मन hello darling I love you. जाने मन पहले ये तो बता दो आप मेल हो फीमेल हो कौन हो? नाम भी जाने मन, आगे वो होठ भी बने हुए हैं और आप मेरे travel and knowledge पर भी हमेशा कमेंट करते हो। मुझे मालूम है कि आप मजे ले रहे हो, पर क्या करें, आपके पास पावर है, राइट है कमेंट लिखने का, आप कुछ भी लिख सकते हो। ऑफलाइन casino कहाँ है, कहाँ कहाँ है? India के अंदर तो ऑफलाइन casino goa में और गैंगटॉक में है, बाकी काठमांडू और श्रीलंका में है, सिंगापुर में है, मलेशिया में है, फिलीपींस में है, थाईलैंड में नहीं है, बांग्लादेश में भी शायद नहीं है। सर मैं हार्ड वर्क करके पैसा कमाता हूँ, बहुत लॉस हुआ है तीन लाख। हार्ड वर्क करके पैसा कमाते हो ना, हार्ड हार्ड वर्क कौन करते हैं? जिनके पास दिमाग नहीं होता है, वही मेहनत करते हैं। तो अपने दिमाग को बड़ा करो, दिमाग को और इंटेलिजेंट बनाओ। मेहनत करने से केवल रोटी खाई जा सकती है। एस डी डमोर दामोर हेलो।
Gambler life, power of commission, sir मैं लॉस कवर कर रहा हूँ, लोग हार रहे हैं, मुझे दुख है इस बात का, मैं भी ज्ञान पेलता हूँ आपकी तरह। हाँ तो करो, दुनिया पैसा कमा रही है, आप भी कमाओ। इन जहाँ बेफ कहाँ डिमांड एंड सप्लाई है, तो हिंदुस्तान के लोग तो वैसे ही ज़्यादातर बेवकूफ़ हैं, तो जिनमें थोड़ी सी बुद्धि है वो उनको कुछ ना कुछ बेच देते हैं। कमाओ कमीशन, खूब खाओ। पीस ऑफ प्योरिटी, सर मैं gambling में एक दिन में एक बार करता हूँ, एक दिन में एक बार करता हूँ, डबलिंग करके टारगेट पूरा होते ही गेम बंद कर देता हूँ। कंटिन्यू खेलूँ तो दिन भर में डबलिंग मार्टिन लिस्ट वर्क नहीं करता है, लॉस होता है। बिल्कुल सही बात है। ये एक दो शॉट की गेम होते हैं, आउटर बैट और डबलिंग वगैरह, कभी भी दो बार से ज़्यादा डबल कभी नहीं करना चाहिए। You are great bro, so how to control our mind? उस्ताद सही बोल रहा है। माइंड को कंट्रोल, देखो कोई माइंड कंट्रोल करना कोई मेडिसिन तो है नहीं, या कोई कोई फॉर्मूला तो है नहीं कि मैं बोलूंगा और आपने कर लिया। ये तो आपको अपने अंदर खुद समझ लानी पड़ेगी ना कि ज्यादा खेलोगे तो पक्का हारोगे, जितना कम खेलोगे उतना जीतने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी। हर बार नहीं जीत सकते, इस बात को अपनाना पड़ेगा आपको। छोटे पैसे से बड़ा पैसा बनता है, बड़े पैसे से कभी छोटा पैसा नहीं बनेगा। goa में टैक्स का बताओ। goa में कुछ casino जो है वो टैक्स चार्ज कर रहे हैं और कुछ casino टैक्स चार्ज नहीं कर रहे हैं। मैंने कुछ दिनों पहले मैं casino में गया था, मैंने उसका वीडियो बना के डाला था, वहां पर मेरा अट्ठाईस परसेंट जीएसटी नहीं लगा था। Rajput gaming sir lighting roulette का कोई ऐप बताओ। बॉस इंस्टाग्राम पे पूछ लो या टेलीग्राम चैनल पर चले जाओ या मेरी इसी वीडियो के इसी चैनल के कम्युनिटी पोस्ट पे देख लेना। बिल्ला गैंग पूछ रहे हैं सर जेवन झाला का, जेवन मतलब डिनर? नहीं मैं रात को खाना नहीं खाता हूँ, तो ये मेरा डिनर है। ये फ्रूट सैलेड आप देख रहे हो, ये फ्रूट सैलेड मेरा डिनर है, ये मेरा जूस रखा है, बस मैं यही खाता हूँ रात को। काजल पंजारी, आप roulette क्लास स्टार्ट कर सकते हो? बॉस मेरा मूड नहीं है, मैं क्यों कोर्स बनाऊं या क्लास स्टार्ट करूं?
क्यों मैं इतने झंझट में पड़ूं? और अगर झंझट में पड़ूंगा तो फिर मैं उसके पैसे लूंगा, है ना। और मान लो आप लोग पैसे देने को भी तैयार हो गए, पर मुझे अभी पैसों की जरूरत ही नहीं है, तो मैं वही बातें आप लोगों को फ्री में बता रहा हूँ। यही बातों को तो इधर उधर करके मैं कोर्स बना डालूंगा। जो तो बातें मैं आपको वैसे भी बता रहा हूँ, मैंने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का बताया, hit and run gambling strategy का बताया, हाई रोलर गैम्बलर नहीं बनना ये बताया, small small win small small withdrawal बताया, किस तरीके से आपको बेट लगानी चाहिए, मैक्सिमम नंबर कितने कवर करने चाहिए, कैसे मैनेज करना चाहिए, पैटर्न क्या होता है, सब मैंने आपको फोकट में बता रखा है। इसी सबको मैं थोड़ा सा इधर उधर करके चार पांच वीडियो का कोर्स बना डाल के भेज डालूं आप लोगों को। संदीप कह रहे हैं सर सीवीज में आईडी एक्टिव नहीं हो रही है, छह डिजिट कोड मांग रहे हैं। आप मुझसे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट करो डायरेक्ट मैसेज के थ्रू, मैं और अपनी आईडी भेजना, मैं उनसे बात करूंगा। अगर आपने मेरा प्रोमो कोड यूज किया है तो मैं आपके बिहाफ पे उनको मेल भेजूंगा, वो लोग उसको देख लेंगे, चेक करके आपको करवा देंगे। In how many days pattern will delete from our, ये तो डिपेंड करता है इंडिविजुअल के ऊपर ना कि किसकी मेमोरी कैसी है, पर फिर भी मेरे ख्याल से कम से कम दो दिन का तो गैप लेना चाहिए। आप ये समझ लो जितना ज्यादा खेलोगे आप उतना हारोगे, ये क्लियर बात है, आप कभी भी देख लेना। सर आप लाइव आते हो अच्छा लगता है सर, आप बहुत अच्छे इंसान हो। हाँ कुछ लोग बोलते हैं कि मैं अच्छा इंसान हूँ, पर अभी मुझे पूरी तरह यकीन नहीं है। भाई आप आईडी वेरीफाई में सही आईडी भेजो। हाँ हो सकता है ये आईडी वेरीफाई में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, अगर फिर भी कुछ दिक्कत है तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज में डिटेल भेज देना, तो मैं देखता हूँ। दुर्गेश राजदेव सर मैं महाराष्ट्र से हूँ, ऑफलाइन casino खेलने कहाँ जाना सही है और एंट्री फीस और खर्चा बताओ। बॉस पहली बात तो अगर जुआ पहली बार खेलने जा रहे हो तो मत जाओ, जुआ बर्बाद कर देगा, ये बेकार की चीज है, इसमें मत पड़ो, ठीक है। दूसरी बात महाराष्ट्र के तो सबसे नजदीक में goa है तो goa ही आ सकते हो, ठीक है। goa में अब आप जुआ खेलने जा रहे हो उसमें एंट्री फीस की परवाह क्यों कर रहे हो यार, वहां तो आप हजारों लाखों जीतोगे या हजारों लाखों हारोगे, कहाँ हजार दो हजार रुपए के पीछे झंझट में पड़ रहे हो। फिर भी अगर आपको सस्ती एंट्री वाला एक casino चाहिए जिसमें कि जीएसटी भी ना लगता हो तो वो नियो मजेस्टिक पैराडाइज है, पोरवरी में लैंड casino है। बाकी उसी का ही एक दूसरा क्रूज casino है, उसके उसमें भी जीएसटी नहीं लगता है। एक की एंट्री वर्किंग डेज में मेरे ख्याल से पंद्रह सौ से दो हजार होगी जो क्रूज casino है, जो लैंड casino है उसकी तेरह सौ रुपये एंट्री है, क्योंकि मैं अभी गया था तो मेरी वाइफ की एंट्री लगती है, मेरी फ्री है, तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ। बाकी और भी कोई casino है पर उनकी एंट्री फिर ज़्यादा है और वहां पर कुछ में टैक्स लग रहा है, कुछ पे टैक्स नहीं लग रहा है।
रिलैक्सिंग म्यूजिक सर प्लीज मैंने ऊपर एक सवाल का जवाब दे दो पहले, हेल्प मी सर। आपका मैं दिख तो मेरे को दिखा नहीं रिलैक्सिंग म्यूजिक आपका कौन सा सवाल है, मेरे को कोई कमेंट ही नहीं शो आया हुआ आपका। रिलैक्सिंग म्यूजिक नहीं, आपका कमेंट नहीं है बॉस। छत्रपति शासन हाय सर कैसे हो? एकदम बढ़िया हूँ। ये भी छूट गया था कमेंट, ये भी था वेनम। जितने भी पैटर्न है मालूम हो बता दीजिए। जितने मेरे को मालूम है मैंने बताए हैं, कई वीडियो में बताए हैं। वैसे एग्जैक्टली याद नहीं तो बहुत सारे पैटर्न तो ऐसे होते हैं दिमाग के अंदर जो खेलते टाइम याद आते हैं। नहीं, रिलैक्सिंग म्यूजिक आपका कमेंट नहीं दिख रहा, आप दोबारा टाइप कर लो। कई बार कमेंट जो होता है ना लेट डिस्प्ले में आता है या डिलीट हो जाता है कई बार। डेली ट्रेनिंग ब्लॉग सर मैंने एक महीने में पाँच सात बार ऑनलाइन खेलता हूँ, मैं ओवरऑल प्लस में हूँ। चलो अच्छी बात है, कम खेलते हो इसीलिए प्लस में हो। ओडिया फैक्ट हेलो निर्बंस पुणे बॉय आपके पास सब्सक्राइबर है। Daily training blog hit and run working, hit and run he working है, आपको भागना पड़ेगा। हम लोग जो लंबा लंबा खेलते हैं ना उसमें सब जाएगा। Caravan cooking, how to play roulette if roulette number not repeating but continues like 2 3 5 7 9 15 16। देखो क्या होता है, मैं आपको बताऊं कि एक पैटर्न ये भी होता है कि हिस्ट्री के अंदर 10-12 गेम के अंदर अगर नंबर दो बार रिपीट हुए हैं तो मतलब ये कि ये नंबर रिपीट मारने का पैटर्न चल रहा है। तो जब नंबर रिपीट मारने का पैटर्न चल रहा हो तो जो भी नंबर आया उस पर आपका अमाउंट थोड़ा सा ज्यादा होना चाहिए, उसको जैकपॉट नंबर बना के चलो। पर अगर नंबर रिपीट मारने का पैटर्न चल रहा है तो ये तो पक्की बात है कि हर बार तो बिल्कुल एग्जैक्ट उसी नंबर पे नहीं गिरेगी, तो उसके अगल बगल भी गिर सकती है। तो वहां पर नेबर नंबर का भी सहारा लेना पड़ता है। दो का मतलब मतलब एक एक ले लो राइट लेफ्ट में, पर लेना पड़ता है। जैसे रिपीट का पैटर्न चल रहा है तो अट्ठारह, अट्ठारह है तो अट्ठारह पे आते आते बॉल बाईस पे आ जाएगी, उनतीस पे आ जाएगी, नौ पर आ जाएगी। सर अब मेरे को क्या करना चाहिए सर, थोड़ा दिमाग दे दो जिससे अब मैं जुए से दूर हो जाऊं। देखो सोच लिए तो हो ही जाओगे जुए से दूर। अब इसमें मैं क्या बोल सकता हूँ, मैं तो यही बातें रिपीट कर सकता हूँ कि जुआ मत खेलो, बर्बाद कर देगा। आपने अपने, आपने तो मेरे को याद है आपसे मेरी पहले भी लाइव के दौरान बात हुई है, आपने अपने घर वालों को बताया, आपने कहा मेरा भाई मेरे साथ है, मेरी माँ मेरे साथ, साथ है, मैंने उनको बड़ा तक, दुख तकलीफ दी। तो इन बातों को ध्यान में रखो कि भी इस कंडीशन के अंदर भी वो लोग आपके साथ खड़े, तो कम से कम उनकी कदर करने के नाम पे तो जुए से दूर रहो। Am I right? Yes I am right. थोड़ा फ्रूट सैलेड खाया जाए।
शारिफ ब्लॉग सर मैं अब तक चार लाख हार गया हूँ Roulette में। चार लाख हार गया हूँ बट जीता भी हूँ। कोई ऐसी ट्रिक बताए कि Roulette में अच्छा प्लेयर बने। बॉस जब जीते हो, जब भी हम जीतते हैं ना तो हम मोस्टली गलती क्या करते हैं मालूम है? हम गलती ये करते हैं कि हम अगली बार और ज्यादा बड़ा खेलते हैं। हमें जीतने के बाद छोटा खेलना चाहिए और उस पैसे को यूज करना चाहिए अपनी लाइफ में, नहीं तो वो पैसे का एरोगेंस रहेगा हमारे ऊपर। अरे यार कोई बात नहीं, आज मैं खेलता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, अभी तो पड़ा ना पैसा और मैं कर लूंगा। ये एटीट्यूड नहीं चाहिए, हर बार आपको डरना चाहिए। गेम फिक्स होने से क्या मतलब होता है? क्रिकेट वगैरह में तो गेम फिक्स का मतलब जानते ही हो। Roulette में मुझे नहीं, मतलब मेरे को नहीं लगता, ये मेरा पर्सनल वो है। ऑनलाइन का मैं कहता नहीं। सर आज जो मेरा Roulette में नंबर लगा है एक हजार प्लस, सर मैं लक मानूं या अपनी मेहनत? ना तो ये लक है, लक को तो मैं मानता ही नहीं, और ये मेहनत भी नहीं है। कोई रिक्शा थोड़ी चला रहे थे। जुआ है, जुए में प्रोबेबिलिटी होती है, बड़ी बेट भी आ जाती है कई बार तुक्के से। ना तो ये मेहनत है ना ये लक है। पार्टी तो बनता है, आप बोले थे एक नंबर पे मैक्सिमम बेट पांच हजार है, वो एक आदमी का है ना कि तीन चार आदमी मिला के? नहीं भाई, जो लिमिट या जो भी कुछ होता है वो एक आदमी के लिए होता है। अगर वहां पर पांच लोग खेल रहे हैं तो पांच लोग उसमें जो भी लिमिट होती है मैक्सिमम उतना अमाउंट एक आदमी लगा सकता है। सर माइंड कंट्रोल कैसे करें, आउटर बेट समझाओ सर थोड़ा।
Roulette में किस्मत का हाथ होता है क्या सर? मैं किस्मत को नहीं मानता, Roulette हो या ज़िंदगी हो। जाने मन, जाने मन कह रहे हैं फोन आया ब्रेकफास्ट के लिए होगा, ब्रेकफास्ट के लिए होगा। Hello, good evening. American breakfast and milk tea, ten thirty. Okay, thank you. ये डेली शाम को कंफर्म करते हैं मुझसे रात को कि आप सुबह कौन सा ब्रेकफास्ट लेंगे, क्योंकि ब्रेकफास्ट इनके पास तीन है, एक अरेबिक ब्रेकफास्ट है, एक इंडियन ब्रेकफास्ट है और एक अमेरिकन ब्रेकफास्ट है। तो इन सब में सबसे हेल्दी अमेरिकन ब्रेकफास्ट होता है। इंडियन तो वही पराठे और ऑयली स्पाइसी, और अरेबिक भी थोड़ा सा स्पाइसी और ऑयली होता है, कंपेयर टू इंडियंस कम होता है, पर अमेरिकन बड़ा हेल्दी होता है। उसमें जूस, जूस तो सभी के साथ देते हैं, पर उसमें सैलेड, फ्रूट सैलेड, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, रोस्टेड टमा-, टमाटो, रोस्टेड पोटैटो, इस तरह का, मतलब हेल्दी होता है थोड़ा। जाने मन, अब मैं क्या बोलूँ, जाने मन कह रहा है या जाने मन कह रही है? डार्लिंग दुबई में हो आप, एक बार डेजर्ट प्लेस को एक्सप्लोर करो आप, अल बदायर डेजर्ट जो दुबई का फेमस डेजर्ट है। देखूँगा, अभी तो मैं हूँ कुछ दिन, अभी मैं कल परसों के बाद में थोड़ा सा, अ, सोचूँगा बाहर निकलने की। अभी तो मेरे को आज सातवां दिन है, मैं तो अभी तक होटल से बाहर ही नहीं गया, सिर्फ कुछ सामान वामान लेने ही गया हूँ। सर मेरे पास पचास लाख पैसा है, इन्वेस्टमेंट का तरीका बताइए प्लीज। दीपक कुमार, अगर आपके पास पचास लाख रुपए हैं और आप उसको इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पहले ये सुनिश्चित कर लेना कि ये वो पचास लाख होने चाहिए जिसके अगले तीन चार साल अगर आपकी लाइफ में कुछ उथल पुथल भी हो, थोड़ी बहुत दिक्कत भी आए तो आपको जरूरत ना पड़े। अगर जरूरत पड़ेगी तो इस पचास को तीस कर दो, बीस लाख रख लो अपने पास इमरजेंसी के लिए, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट हमेशा लॉन्ग टर्म में रिजल्ट देती है। उसके बाद में जाओ, ध्यान, ध्यान से रिसर्च करो सोशल मीडिया के थ्रू, यूट्यूब वगैरह पे तो सीखने सिखाने के लिए, इसमें कि कहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करें जिस पर पैसा महँगाई दर से ज़्यादा मिले रिटर्न। महँगाई दर जो भी सात आठ परसेंट चलती है उससे ज़्यादा पैसा चाहिए। एफडी में नहीं मिलेगा, पैसा घटेगा आपका। बैंक में रखने पर नहीं मिलेगा, किसी भी गवर्नमेंट की जो इजी वाली स्कीमें होती हैं, सेफ स्कीम होती है पोस्ट ऑफिस, उसमें भी नहीं मिलेगा। आपको जाना पड़ेगा इन्वेस्टमेंट करने फंड्स के ऊपर। तो अब क्या फंड्स की नॉलेज भी होनी चाहिए, डायरेक्ट स्टॉक में डालने के लिए भी नॉलेज होनी चाहिए। तो नॉलेज नहीं है तो डायरेक्ट स्टॉक्स के पंगे में मत लेना। और पैसा कभी भी एक ही जगह पर मत लगाना सारा, और सारा का सारा पैसा एक ही सोर्स से मत लगाना। मतलब अगर मान लो आप 50 लाख इन्वेस्ट कर रहे हो तो कम से कम 5 डिफरेंट फील्ड में लगाओगे, 5 अलग-अलग सोर्सेस से लगाओगे और थोड़ा-थोड़ा लगाओगे। मतलब डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो बनाना पड़ेगा। कभी कोई सेक्टर नीचे भी चल रहा होगा तो दूसरा ऊंचा चल रहा होगा, थोड़ा पैसा गोल्ड में लगाओ। अब गोल्ड की बारी आएगी तो थोड़ा पेपर गोल्ड में लगाओ, जिसको ईटीएफ गोल्ड ईटीएफ बोलते हैं, थोड़ा पैसा फिजिकल गोल्ड में लगाओ, ठीक है। अगर आप फंड्स में लगाना चाहते हो तो थोड़ा म्यूचुअल फंड्स में लगाओ, थोड़ा इंडेक्स फंड में लगाओ। इंडेक्स फंड ज्यादा सेफ होता है। म्यूचुअल फंड्स के अंदर भी लगा रहे हो तो आपको ये देखना है कि आपको मिड कैप में लगाना है, स्मॉल कैप में लगाना है, लार्ज कैप में लगाना है, ये डिसाइड होगा आपकी एज के हिसाब से, और उसमें भी तीनों में बांट के चलना, ठीक है। ऐसे ही स्टॉक्स में अगर डायरेक्ट लगाना हो, थोड़ा पैसा स्टॉक्स में लगाना हो डायरेक्ट इक्विटी में, तो आपको क्या करना है, आपको ब्लू चिप कंपनियों के स्टॉक जैसे इन्फोसिस है, एसबीआई है, आईसीआईसीआई बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, और एक ही सेक्टर में नहीं लगाना है कि सारा आईटी में डाल दिया, सारा ऑटोमोबाइल में डाल दिया, ये टाटा कंपनी है, रिलायंस कंपनी है, ये सब ये वो कंपनी है कि अगर ये तभी बंद होंगी, मतलब जब इनका बर्बाद होने का मतलब है कि देश की हालत ज्यादा खराब है, तो जब पूरे देश की, की बैंड बज गई तो फिर आप क्या 50 लाख क्या करेगा। तो मतलब सेफ जगह पर। और ये सब अगर आप ढंग से पोर्टफोलियो बनाने में कामयाब हो गए ना तो 12-15% आपको साल का रिटर्न बड़ा आराम से मिलेगा। और अगर आपको ये 3 या 5 साल में इसकी जरूरत नहीं पड़ी तो ये कंपाउंडिंग में भी काम करेगा, और फिर लाइफ झिंगा लाला। फिर उसके बाद क्या करोगे ये तो बताओ बॉस, कौन से यॉट में कहाँ घूमने जाओगे? सर मैं 4 लाख हार गया हूं अब तक Roulette में, कोई ट्रिक बताओ। कोई ट्रिक नहीं है बॉस, कोई ट्रिक नहीं। जितने जो मुझे पता था मैंने ईमानदारी से अपने सारे वीडियोस में बता दिया, उन्हीं वीडियोस को देख लो, कुछ समझ ना आए तो मैं लाइव आता हूँ, मुझसे पूछ लेना। भाई तुमने मजाक में एक बार बोला था 3 लाख कर्जा है, छोड़ दो जुआ, मैंने नहीं छोड़ा। एक साल बाद दूसरे तरीके से मैंने 3 लाख कमा लिया, उसके बाद मेरे ऊपर 5 लाख कर्जा हो गया क्योंकि मैंने जुआ नहीं छोड़ा। मनीष बरोड कह रहे कि मैंने इनको एक बार मजाक में बोला, नहीं मजाक नहीं भाई, तुमने मुझे बोला था, मैं मुझे को मजाक पढ़ रहा हूँ, तुमने मुझे एक बार बोला था। मैंने बहुत लोगों को बोला है कि देखो एग्जिट मिलता है मौका, निकल जाओ, छोटा मोटा लॉस है निकल जाओ, थोड़ा बहुत रिकवर हो गया निकल जाओ। रिकवरी जैसा कोई वर्ड नहीं होता, वो बाई चांस है कि पैसा बढ़ता है तभी तो आदमी एक एक साथ तो सारा बर्बाद नहीं करता, रुकना पड़ेगा नहीं तो सारा पैसा चला जाएगा। Deepak Kumar I will direct you. अच्छा अब आप यहाँ पर सोशल मीडिया पे लिखोगे कि 50 लाख है मेरे पास, तो बहुत सारे लोग आपको यहाँ पे समझाने आ जाएंगे, आओ हम बताते हैं कि 50 लाख का क्या करना है।
कोई बोलेगा थोड़ा जुए में लगाओ, मैं देखो पचास का एक करोड़ बना के देता हूँ, फिर मालूम पड़े है पचास भी गया। मनु जॉन, मनु जॉन का पहले भी वो कमेंट था ना, आप जुआ मत खेलो, आपको जुआ खेलना नहीं आता फिर क्यों खेल रहे हो? ये मुझसे पूछ रहे हो? मैं तो लोगों को बेवकूफ बना रहा हूं अगर मुझसे पूछ रहे हो तो। Casino roulette sir online platform बताओ, टेलीग्राम पर या इंस्टाग्राम पर पूछ लो मुझसे। राजपूत गेमिंग सर कौन सा ऐप में Roulette खेलूं, तीस लाख लॉस हो गया है। बॉस किसी भी ऐप में किसी भी साइट पे खेलोगे तो वो इस बात की गारंटी नहीं कि वहां जीतोगे, क्योंकि वहां जीत हार तो आपके खेलने के तरीके के ऊपर, आपके दिमाग के लालच के ऊपर डिपेंड होता है ना। इसमें प्लेटफॉर्म क्या करेगा, बॉल घूम रही है, व्हील घूम रहा है, आपका पैसा बढ़ता भी है घटता भी है, घटने पर भी नहीं रुकते हो, बढ़ने पर भी नहीं रुकते हो, बढ़ने पर नहीं रुकते हो कि और बढ़े और बढ़े और फिर सब चले जाता है, घटने पर भी नहीं रुकते हो कि नहीं अब इतना घट गया है अब रुक जाते हैं। प्लेटफॉर्म का इससे कोई मतलब नहीं है। ऐसा नहीं लोग बोलते हैं यार कोई अच्छा casino बता दो, कोई casino ऐसा नहीं है जिसमें जाके जीत जाओगे, फिर तो सारी दुनिया वहीं नहीं चली जाएगी। कैरावन कुकिंग, आप फ्रूट सैलेड खा लो, मैं को ऑमलेट बना के आया। यूट्यूब ऑल टाइम अर्निंग बताओ प्लीज। मैं समझा नहीं आपका सवाल क्या है। यूट्यूब ऑल टाइम अर्निंग, अच्छा मेरी कमाई पूछ रहे हो यूट्यूब से आज तक की, होगी कुछ लाखों में होगी आज तक की, ऐसा भी नहीं कुछ लाखों, बहुत बड़े लाख भी नहीं होंगे। मेरी ये आंख फड़क रही है। दुर्गेश राजदेव, goa casino में कम से कम कितने की बेट होती है? पचास रुपए की चिप से शुरू होती है और फिर ऊपर पांच हजार तक भी जाती है, वीआईपी में शायद और भी ऊपर जाती होगी।
सर हम बोलना चाहता हूँ कि एक नंबर पे मेरा पाँच हजार और तीन चार आदमी का मिला करके सात हजार हो तो बारह हजार हो गए, तब डीलर बेट लगाएगा। डीलर अगर किसी टेबल पर लिखा है कि इस पर एक नंबर की लिमिट पाँच हजार है तो एक आदमी उस पर पाँच हजार रख सकता है। अगर दस लोग हैं तो वो पचास हजार वहाँ लगाए, उसको एक आदमी की, की लिमिट है कि एक आदमी इससे ऊपर एक नंबर पर नहीं लगाएगा। पाँच हजार का मतलब ये नहीं कि दस आदमी, आप अपने साथ चार आदमी और ले जाओ, चारों जाके पांच पांच हजार रख दो। लिमिट इंडिविजुअल डिसाइड होती ना, सब लोग अलग अलग ही तो खेलते हैं। मिस्टर ऋषभ हेलो, दुबई कब आए सर और कितने दिन का ट्रिप है इस बार? भाई मेरा ये नहीं पता होता कि मैं वापस कब आऊंगा, मैं कोई रिटर्न टिकट लेकर के नहीं आया हूँ, ठीक है। मेरे को आए हुए आज पूरा एक हफ्ता हो गया, मैं सत्रह तारीख की रात की फ्लाइट थी मेरी। सत्यवान सात्व से नमस्कार। Peace of purity purity Rakesh भाई आपने gambling के सारे गेम देखे हैं जिसके के किसी भी गेम में पूरा पचास पचास गेम कोई भी पूरा नहीं है, जैसे Roulette में आप जीरो देख देखे जो प्ले करवाता है उसका है, और ड्रैगन ट्रिगर में भी ड्रॉ। एक हाउसेज होता है ना, वो तो सब जगह होता है। आप कह रहे हो कि वो जीरो उसका है तो आप, आप उसमें सैंतीस नंबर होते हैं Roulette में, आप सैंतीस नंबर में से आप लगा दो बीस नंबर अगर आपको ऐसा लगता है तो एज आपकी तरफ है, पर ऐसा होता नहीं है। इसलिए को कोई डबल करेगा भी तो नहीं जीतेगा। हाँ, इसीलिए बोलता हूँ कि दो बार से ज्यादा कभी डबल नहीं करना चाहिए। अरे कौन सा कपिल फर्स्ट वाला कमेंट यार, कोई बाई चांस छूट गया होगा, मेरी कोई आपसे जाती दुश्मनी है क्या, पर्सनली दुश्मनी थोड़ी है कि मैं आपका कमेंट नहीं पढ़ूंगा। आपने पढ़ा तो सर आज जो मेरा एक हजार वाला ये पढ़ा है मैंने, इसके ऊपर आपका ये सर मेरे को क्या करना चाहिए, थोड़ा दिमाग दे दो सर। इसके बाद आपका और कौन सा कमेंट है? बस इसके बाद तो मुझे और कोई कमेंट दिख नहीं रहा आपका। मैं कोई इंटेंशनली क्यों नहीं पढ़ूंगा, आप बताओ मुझे। मुझे दिख ही नहीं रहा फर्स्ट वाला, मैंने आपके दो कमेंट पढ़े तो तीसरा क्यों नहीं पढ़ूंगा? सर दुबई में से मेरे लिए दो किलो अजवा खजूर ला दो, ठीक है, और भी लिस्ट बना देना, वो भी ले आऊंगा। सिर्फ दो किलो? मेरा तो लगेज कितना फोर्टी के जी होता है, फोर्टी के जी।
यार कपिल जितनी देर आप मुझसे ये पूछने में और बताने में लगा रहे हो उतनी देर में तो दोबारा टाइप कर देते ना यार। मेरे पास ये देखो इतने सारे कमेंट है, मैं कहाँ ढूंढूँगा। कई बार लेट शो होता है, नहीं अपडेट होता। आप इतनी देर में दोबारा टाइप कर दो, उसमें क्या दिक्कत है। अब मुझे दिख ही नहीं रहा कमेंट में, देख रहा हूँ। कपिल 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 सर आज मैं बहुत खुश हूँ, आज मैंने आपके पास इंस्टाग्राम पर मैसेज भी किया था, आज आठ लाख प्लस हो गया। आज मेरा Roulette में एक हजार एक्स खुल गया सर, मैंने फैमिली में भी बता दिया, वे भी बहुत खुश है। ये वाला कमेंट कह रहे होगे ना आप? चलो ये बहुत अच्छी बात है। अब आपको करना क्या, आप ये ध्यान रखो, एक भी रुपए का गेम मत खेलना। अगर आपको लगता है कि भी मैं मतलब मेरे वीडियो देखें कुछ भी, अगर मेरी बात समझना चाहते हो तो एक भी रुपए का गेम मत खेलना। पहले पूरे के पूरे आठ लाख रुपए विड्रॉल करो, पहले पूरे का पूरा विड्रॉल करो, विड्रॉल करो, अपने घर वालों को पैसा दो और जुआ छोड़ दो तो बहुत ही अच्छा है। पर अब छोड़ना मुश्किल है क्योंकि आठ लाख रुपए को तुक्के से आ गए। तो छोटी सी रकम से खेलना, पांच हजार, दस हजार, बीस हजार। पहले आठ लाख रुपया विड्रॉल करो, अपने घर वालों को दो, जहां जहां यूज कर सकते हो जब तक वो ठिकाने ना लग जाए। विड्रॉल कर चुका हूं सर मैं, बहुत अच्छी बात है, विड्रॉल कर चुके हो आठ लाख रुपए। विड्रॉल अपने, अब उसको अपने बैंक से निकालो, छोटी मोटी रकम छोड़ के उसको बैंक से निकाल के यूज करो, उसको कन्वर्ट करो ताकि दोबारा खोपड़ी पर शैतान ना आए तो बैंक से ट्रांसफर ना कर सको। ऐसे लॉक लगाने पड़ेंगे। घर वालों को दे दो, बोलो कहीं इन्वेस्ट कर दें, किसी को देना हो, कोई भी काम निपटाना हो वो निपटा दे, पैसे को जीरो कर दो, नहीं तो जुआ जीरो कर देगा, ये बता रहा हूं मैं आपको। अगर आपने अपने पे आठ लाख रुपए को खुद जीरो नहीं किया, अपने यूज करके उसको खत्म नहीं किया, तो जुआ जीरो कर देगा। भाई को दे दिए सारे, अरे ये तो बहुत अच्छा काम किया। अब एक काम करना, अब दोबारा मत खेलना। ये दिमाग अब आपका बहुत जोर लगाएगा, बहुत जोर लगाएगा। वो जिस भी साइड में आप जीते हो वो साइड पूरा जोर लगाएगी। Imran Pathan good evening. Manish Bedi कह रहे हैं सर ये ज्यादा एटीट्यूड ना आदमी को ले डूबता है। अच्छा ये मेरे लिए बोल रहे हो क्या? अगर मेरे लिए बोल रहे हो तो डॉक्टर ने बोला मेरे एटीट्यूड को झेलने को।
सर ये ज़्यादा एटीट्यूड ना आदमी को ले डूबता है। एटीट्यूड का मतलब क्या होता है मालूम है? रुझान। हिंदी में जाकर के उसका पर्यायवाची शब्द ढूंढना। आज तक गलत शब्द को एरोगेंस बोलो इसको, एरोगेंस। अरे एटीट्यूड होने के लिए पल्ले कुछ तो होना चाहिए ना। वो जिस आदमी के पल्ले कुछ है नहीं वो एटीट्यूड का क्या दिखाएगा? आप अपना लेवल देखो कि आपको कमेंट करना पड़ रहा है मेरे पास, मैं अभी चाहूँ तो आपको ब्लॉक कर सकता हूँ। एटीट्यूड बोल रहे हो। नेगेटिव आदमी कभी भी किसी से कुछ सीख नहीं सकता, क्योंकि उसको उस आदमी में कॉन्फिडेंस नहीं दिखेगा। वो कहेगा ये कॉन्फिडेंस नहीं है, ये तो एटीट्यूड है। समझे? आपको डॉक्टर ने बोला क्या मेरा एटीट्यूड झेलने को? और मेरे डूबने की आप कौन चिंता, आप क्यों चिंता करते हो? You are not my well wisher. क्या सही बोला ना? रिलैक्सिंग म्यूजिक आपका भी कमेंट नहीं मिला था मुझे। क्या लिखा आपने? सर मैं Roulette क्रिकेट और casino में मिलकर 22 लाख का लॉस हो गया है 10 साल में। 22 लाख है कितना है? 22 लाख है। पर कोई टिप्स दे दो कि डेली 500 मिल जाए बस। यार देखो कमाल की बात है, जुआ आदमी को कहाँ ले आता है। मतलब 22 लाख रुपए का लॉस करके अब आपको डेली के 500 रुपए चाहिए। आपको इतना तो एक्सपीरियंस आ ही गया होगा कि ये डेली वाला इनकम ही नहीं है। क्या ऑनलाइन फिक्स होता है? क्योंकि मैक्सिमम तो एवोल्यूशन पे खेलते हैं। मुझे आइडिया नहीं यार, बस मैं ऐसे जो चीज़ का मैं श्योर शॉट नहीं होता ना, मैं उस पर कमेंट नहीं करता हूँ। मेरा ये मानना है कि फिक्सिंग जो आपका दिमाग आपके साथ करता है ना, उस पर बचो। अब ये भाई साहब बोले कि मैं 8 लाख रुपए आज जीत गया, अगर फिक्स होता तो इनको 8 लाख रुपए क्यों देते वो? टर्किश ड्रामा सिंह, मुझे मालूम नहीं इस ऐप साइट के बारे में, मैं इनके जानता नहीं इसके बारे में। पुणे बॉय नील साहब 3 लाख का लॉस हुआ, casino छोड़ दिया, आपकी वीडियो देखते, बट मैं बैंक का मनी दे नहीं पाऊंगा, क्या करूं सर? देखो उसके लिए कुछ भी करो पर जुआ मत खेलना, क्योंकि जुआ खेल करके थोड़ी दे पाओगे। Das and Das, hello sir, नमस्ते। नमस्ते दास एंड दास।
सर मेरा कोई क्वेश्चन आपके पास क्यों नहीं पहुंच रहा है? नहीं आपका वो आ गया ना क्वेश्चन, मैंने पढ़ तो लिया ये वाला। रिलैक्सिंग म्यूजिक, सर मैंने Roulette और क्रिकेट में बाईस लाख हार गया हूँ और मुझे पाँच सौ रुपये डेली के चाहिए। मैं एक्चुअली मैं एक एक कमेंट का जवाब दे रहा हूँ, इसलिए मैं लेट आता हूँ आपके आंसर तक। इस चक्कर में आप लोगों को लगता है कि मेरे को आपका कमेंट नहीं दिख रहा है, मुझे तो तभी दिखेगा ना मैं जैसे जैसे स्क्रॉल करूंगा। मैं तो एक एक सीक्वल वाइज पढ़ रहा हूँ कमेंट। टर्किश ड्रामा मुझे नहीं मालूम उस साइट के बारे में। Caravan cooking good night. Casino versus cricket क्या अच्छा है? दोनों ही जुए के अड्डे, दोनों में बर्बाद हो गए, पर cricket is I think must much better. Manoj Kumar sir ji मेरा मैसेज क्यों नहीं देखते? कौन सा है मनोज कुमार? आपसे मेरी कोई पर्सनली दुश्मनी थोड़ी कि मैं आपका मैसेज नहीं देखूंगा। मैंने बताया ना कई बार टेक्निकल एरर होने की वजह से चीजें नहीं दिखती हैं। अभी मैं जा रहा हूँ वापस आपका कमेंट पढ़ने। अच्छा, मनीष बेदी को इसलिए बुरा लगा कि इन्होंने बोला कि दो किलो अजवा खजूर ले आना, और मैंने बोला कि और भी लिस्ट बना के दे दो, तो भाई साहब ने इसको मजाक में ना लेकर के एटीट्यूड और आदमी को डुबा देता। तो क्या मैं अगर सच में आपके लिए दो किलो खजूर यहाँ से झोली में डाल करके ले आऊं तो मैं बड़ा साधारण आदमी हूँ, बड़ा नॉर्मल आदमी, बहुत अच्छा इंसान हो जाऊंगा। तो मैंने खजूर बेचने की दुकान नहीं शुरू कर रखी है। मतलब कमाल की बात है कि आप भी जानते हो कि आप मेरे से नहीं मंगवाने वाले, और आप जानते हो कि मेरे जैसा आदमी आपके लिए खजूर लेके आएगा। खुद सोचो, एक मजाक में आपने बोला, मैंने मजाक में जवाब दिया, आपको मजाक में एटीट्यूड दिख रहा है, तो सोचो आपका क्या हाल होगा। कैसे सीखोगे बॉस जीवन में, इतनी जल्दी लोगों को एटीट्यूड से जज करने लग गए तो खुद सोचो। आप यूट्यूब पे किसी को बोलोगे मेरे लिए खजूर ले आना, हम्म मैं तो फरवरी में थाईलैंड में भी था, वहां से क्या बोलते लाने को। हम्म <laughs> मनोज कुमार आपका कमेंट नहीं मिल रहा है, दोबारा से लिख दो। ड्रीमर सर जब बेट लॉस होती हो जाती है तो दिमाग रिवेंज मोड में आ जाता है, तो उस गुस्से को कैसे कंट्रोल करें? हाँ ये बात बिल्कुल सही है। ये मैंने जो पांच वीडियो की सीरीज बनाई थी ना, छह पार्ट बनाए थे कि जुआ कैसे छोड़े, उसमें मैंने बताया था कि रिवेंज वाली स्थिति में आ जाता है कि अब कैसे नहीं आएगी बेट, अब कैसे नहीं आएगी, फिर हम ऑल इन कर देते, सारा पैसा एक ही बार में लगा देते। उस सिचुएशन के अंदर आपको इमीडिएटली, जैसे अगर आप ऑनलाइन खेल रहे हो ना, उसको तुरंत ही शट डाउन कर दो। मतलब गुस्से में वो गुस्से को बस इतनी डायरेक्शन दे दो कि आप मोबाइल को स्विच ऑफ कर दो या कुछ भी कर दो, ताकि कुछ देर बाद ओपन हो। जब तक वो कुछ देर आएगा, गैप आएगा, दो चार बैट निकल चुकी होगी, हो सकता है मैक्सिमम टाइम आप और ब्रेक को लंबा कर दोगे, और ब्रेक लंबा कर दोगे। तुरंत कोई भी जो भी चीज में आपका मन लगता है, जो भी आपको अच्छा लगता है, वो उस तरफ ध्यान डाइवर्ट कर लो, चाहे वो खाने की चीज हो, कोई चीज देखने या सुनने की हो।
नहीं तो रिवेंज में सारा पैसा चले जाएगा। खुंदक आती है, खुंदक। सर आपकी ट्रिक यूजफुल है क्या? मुझे नहीं मालूम भाई, ये तो खुद देख करके आप सोचो। मेरी ट्रिक से कभी भी बड़ा नहीं जीत सकते, पर बड़ा कभी हारोगे भी नहीं, ये भी बता दूं मैं आपको। Okay bye normal YouTuber. Sir मेरे को बस एक डर था कि ब्लॉक ना कर दे, उन्होंने ईमानदारी से सारा पैसा विड्रॉल दे दिया सर। चलो अच्छी बात है। सर दुबई में भी Roulette खेलोगे क्या, और खेलोगे तो लाइव खेलोगे क्या? बॉस दुबई के अंदर casino नहीं है, वो दुबई में gambling इलीगल है अभी तक, तो पूरे यूएई में casino नहीं है। मकवाना सुभाष, नहीं मैं दमन के casino में नहीं गया हूँ। F F gamer Y T sir आपकी बात सुनकर पूरा कंट्रोल किया और आपकी सलाह से बेबी स्टेप लेकर मैंने डेली अर्न, अर्न कर रहा हूँ। मैं एक महीने में एक नया पैसा भी नहीं हारा हूँ। जैसे ही मेरा टारगेट होता है, मैं मेरे, अ, होता है मेरी लाइफ बढ़िया। चलो अच्छी बात है। Small small win small small withdrawal में हमेशा जुड़े रहो। Good night normal YouTuber. Kapil कह रहे हैं 25 लाख लॉस होने के बाद 8 लाख इनको ये प्लस हुए हैं, तो बहुत सब और दोबारा नहीं मिलेगा ये मौका, ये बात ध्यान रखना। आप ये ना मत सोचना कि ऐसे एक दो और लग जाएंगे, नहीं होगा। मेरे पास एक भाई साहब आए थे, उन्होंने बोला था कि एक दिन उन्होंने ऐसे ही ढाई सौ रुपए की बेट पे वो व्हील होता है ना घूमता है, उसमें कुछ आ जाता है चालीस एक्स ऐसे करके, तो वो, वो इंटू एट, वो उसमें 8 स्पिन होंगे, फिर हर बेट पे वो 40 गुना देंगे, ऐसे करके उन्होंने कुछ दो सौ ढाई सौ रुपये लगाए थे, उसके उनको साढ़े पाँच छह लाख रुपए मिल गए, तो 6 लाख रुपए के करीब मिल गए। और वो 6 लाख रुपए लेकर के उन्होंने उसमें से कुछ then दवानी जो देना देना था वो क्लियर किया, दो ढाई लाख का बीवी को गोल्ड वोल्ड दिलवा दिया। कह रहे उसमें से मैंने 2 लाख रुपए रख लिए खेलने के लिए, 6 लाख में से 2 लाख रखे खेलने के लिए, 4 लाख रुपए घर में दे दिए। वो 2 लाख रुपए से उन्होंने अगले कई महीनों तक ट्राई किया, पर दोबारा कभी वो नहीं हुआ।
Hi sir, we are from Hyderabad, how to win roulette game. Boss मैंने वीडियो डाले हैं, वीडियो में जो मैं बता सकता हूँ वो मैंने बताया हुआ है। Das and Das, thanks sir, good night, good night, relaxing music sir, कोई टिप्स दे दो, डेली 500 जैसे मिल जाए बस। बॉस मैं ये 500 500 वाले काम नहीं करता ना, ये 500 नहीं मिल सकते, आप बात समझो। ये जो डेली वाला जो सिस्टम है ना, ये ऐसे नहीं होता है कि भाई डेली 500 आ जाए, डेली 300 आ जाए, ऐसे नहीं होगा, आप इस बात को समझो। चंदन गेमर वाइट सा सर ब्लॉक कर दी क्या? क्या ब्लॉक कर दिया? छोटे बैट खेलता हूँ, मुझे लगता है जैसे मैं सोचता हूँ वह बैट आती है और दो बैट से ज़्यादा नहीं। I am continuously playing जिक म्यूजिक, लगातार मत खेलो। क्या सर कैसे है हम gambling छोड़ना बेटर होगा? gambling छोड़ना ही बेटर होगा। सर आपका रूम काफ़ी बड़ा है, कितना कॉस्ट है आपके रूम का एक दिन का, और कितने लोग रह सकते हैं रूम? ये मतलब दो लोगों के लिए रूम होता है, मैं हालांकि सिंगल ऑक्यूपेंसी में हूँ, और ये रूम काफ़ी लंबा है। अभी आपको ये इधर का दिख रहा है ना, अभी देखो ये पूरी लॉबी है, पूरी लॉबी है आगे तक, बहुत लंबा रूम है। ये रूम इन्होंने मुझे दिया है इसलिए कि भी आप ना हमारे रेगुलर कस्टमर हो, और पहले भी मैं यहाँ पर रह के गया था, अभी दो महीने था मैं दुबई में, जब एक महीने पहले, तो इसलिए दिया है इन्होंने मुझे रूम। ठीक है सर, मुझे आपकी एक बात अच्छी लगी कि सोचो स्कूल कॉलेज के पास सर्टिफिकेट बच्चों का फ्यूचर डिसाइड नहीं करता। ये तो बात ही बिल्कुल सही है कि इसको एक ए फोर साइज का कागज थोड़ी डिसाइड करेगा कि, कि बच्चे में क्या समझ है। कागज बताएगा कि आपका बच्चा कामयाब होगा कि नहीं होगा, क्या औकात है उस कागज की। हाँ नौकरी के लिए है, गुलामी मिल सकती है, गुलामी बननी हो तो ठीक है।
नवनीता, बहुत सबका लॉस हुआ है, ऑनलाइन ऑनलाइन मत खेलो। डेली ट्रेनिंग व्लॉग आपने जो कमेंट किया है ना उसको यूट्यूब ने हाइड किया हुआ है, पर मैं पढ़ सकता हूँ। उसमें आपने जो लिखा है कि भी ये स्पा के नाम पे ये सब चलता है, goa में भी ऐसा होता है, तो मुझे बहुत आइडिया नहीं है, ना मुझे दिल्ली का आइडिया है ना मुझे goa का आइडिया है, क्योंकि मैं स्पा वगैरह में गया नहीं हूँ। गया होता तो मुझे पता होता, और गया होता तो मैं आपको ज़रूर बता भी देता। You know me. Chandan gamer fight किसको ब्लॉक कर दिया? ब्लॉक कर दिया क्या सर? आपको तो नहीं ब्लॉक किया, आपका तो कमेंट पढ़ रहा हूँ मैं। क्यों ब्लॉक करूंगा, ऐसे ही थोड़ी मैं ब्लॉक कर दूंगा किसी को भी। सर जी कल पाँच सौ रुपये से उनचास सौ बन गए, आज पाँच सौ से जीरो हो गया, अब गेम से डर लग रहा है, आगे क्या करूं? बस पाँच सौ से उनचास सौ बन गए ना तो भी पाँच सौ ही डाल करके खेलना। वैसे तो छोड़ दो तो बहुत अच्छा है, पर अगर नहीं छोड़ पा रहे हो तो कम से कम पाँच सौ ही डाल करके खेलना। दस बार तो नहीं जीरो होगा ना। Make sure eat pure, hello sir बता दो बम्बई नगरिया में कैसे लूटूं। कौन सी बम्बई नगरिया? ड्रीमर सर आपके वीडियो में देखा कि आप पाँच हजार से पाँच सौ की बेट खेलते हो, यानी पाँच सौ की दस बेट, तो दस में से आउट ऑफ कितनी बेट विन कर लेके चलते हो या प्रॉफिट होता है? बॉस आपने ध्यान से नहीं देखा, थंब रूल नहीं है पाँच सौ की बेट। अगर अमाउंट ज़्यादा है तो पाँच सौ की बेट होगी, अमाउंट घटेगा तो बेट घटेगी। कभी कभी श्योर शॉट लगता है तो अमाउंट कम होने पर भी पाँच सौ या उससे ज़्यादा की बेट हो जाती है। मतलब मेरी भी कोई भी बेट का फिक्स वो नहीं रहता है, घ-, छोटे अमाउंट पर छोटी बेट, अमाउंट ज़्यादा है तो ज़्यादा थोड़ी बड़ी बेट। कई बार छोटे अमाउंट है पर आपको दिख रहा है कि ये बेट आ सकती है तो आप अमाउंट थोड़ा सा उस पर ज़्यादा बढ़ा देती हो। It's depend on current situation. Sanjeev Paul कह रहे हैं सर आप नहीं होते तो मैं जुआ नहीं छोड़ पाता, क्योंकि जुआ माइंड गेम है। जब आ हारने लगता था तब बड़ा बड़ा अमाउंट लगा था, लगा लगता था, कंट्रोल नहीं कर पाता था। सर पूरा माइंड गेम है, जुआ कंट्रोल नहीं हुआ तो loss. Yes you are right.
सर दुबई में casino है क्या? है तो वहाँ भी खेलने वाले हो क्या? नहीं, दुबई में casino नहीं है, मैं इसीलिए यूएई में आता हूँ क्योंकि मेरे को एक ऐसी कंट्री चाहिए जहाँ casino ना हो, बहुत एनर्जी खर्च हो जाती है casino में। दुर्गेश्वर कह रहे हैं डेढ़ क्या क्या एक बटा दो मतलब पचास हजार। सर डेली कितने से खेलना चाहिए? और बहुत सा आपके पास जो भी अमाउंट है, अगर आप लोग जुआ नहीं छोड़ पा रहे हो तो अगर आपके पास कोई अमाउंट है तो उस अमाउंट को आप डिवाइड करो कुछ दिनों के अंदर, जितने दिन आप अपने आप को देना चाहते हो। फिर उस उसमें आप गैप मेंटेन करो कि भाई रोज नहीं खेलना है तो फिर वो दिन कितने बढ़ जाएंगे। फिर उसके बाद में जो पर डे का, का अमाउंट बनेगा, मान लो किसी का पचास हजार रुपये है और उसने बोला कि मैं दस बार ट्राई करूंगा, तो दस बार अल्टरनेट डे भी हुआ तो बीस दिन हो गए। बीस दिन में पचास हजार से दस बार खेलेगा तो एक बार का कितना हो गया, एक दिन का पाँच हजार रुपये पर डे। पाँच हजार रुपये में उसने एक अटेम्प्ट करना है तो वो उसको एक बार पाँच हजार लेके बैठना पड़ेगा, या दो अटेम्प्ट करने तो ढाई हजार ढाई हजार दो बार, और दोनों के बीच में कम से कम आठ से दस घंटे का गैप होना चाहिए। उसमें भी फिर क्या होगा कि उसमें भी फिर ढाई हजार रुपये लेकर के जाओगे तो पहली बार में कितना पैसा डिपॉजिट करोगे या बेट कितने की होगी। ऐसे करके प्रॉपर एक चार्ट बनता है, मतलब प्रॉपर एक अपने दिमाग में आपको एक चार्ट बनाना पड़ेगा। <laughs> पीस ऑफ प्रियोरिटी कह रहे हैं कि <laughs> India में रेसलिंग को बैन कर दिया, मतलब निलंबित कर दिया खेल मंत्री ने, क्योंकि इसमें गैम, gambling नहीं हो पाती थी। जिन गेम खेलों पर पैसा लग जाता, सट्टा लग जाता, वो गेम चल रहे हैं। Maybe you are right. चलो दोस्तों, मेरे ना वापस से नींद आ रही है और मैं दोबारा तो कॉफ़ी पीऊंगा नहीं, तो मैं अपना जूस कंप्लीट करके अब सोने की तैयारी करूंगा। यहाँ पर तो अभी खैर नौ ही बजे हैं, आठ बजकर इक्यावन मिनट हो रहे हैं। और अगर किसी एक दो के सवाल बाई चांस छूट गए हो, मैंने कोई कमेंट ना पड़ा हो या लेट अपडेट होगा होगा या नहीं मेरे को दिखाओ, तो अगले live में पूछ लेना। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो तो इंस्टाग्राम पर पूछ लेना। और फिर भी मैं कई बार कुछ कमेंट्स के जवाब नहीं दे पाता हूँ, तो उसके पीछे इंटेंशन नहीं होती। हाँ, कुछ लोगों को मैं जानबूझ करके ब्लॉक कर देता हूँ क्योंकि वो लोग फिर बेकार के छोटे छोटे सवाल पूछते हैं, सर मेरा सौ रुपये अपडेट नहीं हुआ, सर मेरा दो सौ अपडेट नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। वो क्या होता है, उन्होंने विड्रॉल किया, विड्रॉल होने में अगर मान लो टाइम लग गया तो वो पूरा परेशान कर देते हैं। तो इसलिए मजबूरी होती है मेरी, मजबूरी नहीं मर्जी होती है, मजबूर तो मैं हूँ। चलो okay, good bye, thank you, sweet dream, शब्बा खैर। जुआ छोड़ दो, आखिरी में एंड रिजल्ट जीरो ही होगा। जितना मर्जी जीत लो, जितना मर्जी मेरे वीडियो देख लो, जितना मर्जी मेरे से बात कर लो, फिर भी जुए में बर्बाद होकर के ही रहोगे। ठीक है, कंपाउंडिंग मत करना, बड़े पैसे से मत खेलना।
बॉस मेरा India में रहने का मन नहीं करता। मैं India में जाता हूँ तो मुझे ना मतलब कुछ अजीब सा फील आता है। वहाँ पे मेरी मेरी सोच वहाँ के लोगों की सोच के साथ मैच नहीं करती है। मैं भी दो महीने बाद गया India, एक महीना भी नहीं रह पाया ढंग से, वापस आ गया। उससे पहले भी मैं एक डेढ़ महीने पहले थाई वहाँ था, सिंगापुर था, फिली सिंगापुर, फिलीपींस, मलेशिया। मुझे इंडियन मेंटलिटी ना मुझे समझ पाती है ना मैं इंडियन मेंटलिटी को समझ पाता हूँ। तो that's the big reason. Okay good bye, thank you. अब कमेंट मत करना, मैं पढ़ नहीं पाऊँगा। नेक्स्ट live जल्दी ही होगा। आप कह रहे हो क्या नेक्स्ट live कब आपसे बात करके अच्छा लगता है? तो मुझसे बात करके अच्छा लगता है, मैं travel and knowledge पर live आता हूँ, सैटरडे को आता हूँ, कभी कभी बीच में भी आ जाता हूँ। आज सुबह मैं live था, कल रात को मैं live था तीन घंटे। तो live में आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो, कोई भी बात करनी हो आप कर सकते हो। चलो okay, good bye, thank you, sweet dream, शब्बा खैर, शुभ रात्रि। चप्पल तो नीचे रह गई।